मुझा पूर्ण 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 मुझा पूर्ण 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 मुझा पूर्ण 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 मुझा पूर्ण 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 मुझा पूर्ण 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 मुझा पूर्ण मुझा पूर्ण मुझा पूर्ण मुझा पूर्ण मुझा पूर्ण मुझा पूर्ण राम चंद्र के काज समारे लाय सजीवन लखन जियाए श्री रगु वीरह रशी उरलाए रगु पति किन्ही बहुत बढ़ाई तुममम प्रीय भरत समभाई सहस्रबदन तुम रोजस गावे असकहि श्रीपति कंठ लगावे सनकादिक ब्रह्मादि मुनीशा नारद सारद सहित अहीशा जमकु बेर दिग पाल जहांते कभि को बिद कहि सके कहांते तुम उपकार सुग्रीव ही किन्हा राम मिलाय राज पर दिन्हा तुम्हरो मंत्र विभीशन माना लंकेश्वर भै सब जग जाना जुग सहस्र जोजन परभानू लेल्यो ताही मदुर फल जानू प्रभु मूद्री कामेली मुकमाही जल दिलांगी गय चरजनाही दुरगम काज जगत के जेते सुगम अनुग्रह तुम्हरे ते राम दुआरे तुम्हर रखवारे होतन आग्या विनुपैसारे सब सुख लहे तुम्हारी शरना तुम्हर अक्षक काहू को डरना आपन तेज समारो आपे तीनो लोक हांकते कापे भूत पिसाच निकट नहीं आवे महाबीर जब नाम सुनावे नासे रोगहरे सब पीरा जपत निरंतर हनुमत वीरा संकट से हनुमान छुडावे मन क्रम बचन ध्यान जो लावे सब पर राम तपस वीराजा तिन के काज सकल तुम साजा और मनोरत जो कोई लावे सोई अमित जीवन फल पावे चारों जुग पर ताप तुम्हारा है परसिद जगत उजियारा सादु संत के तुम्ह रखवारे असुर निकंदन राम दुलारे अश्ट सिद्धिन वनिदिके दाता असबर दीन जान की माता प्रामर सायन तुम्हरे पासा सदार हो रगुपति के दासा तुमरे भजन राम को पावे जनम जनम के दुख विसरावे अंतकाल रगुबर पुर जाई जहां जनम हरी भक्त कहाई और देवता चित्तन धरही हनुमत से ये सर्व सुख करही संकट हरे मिटे सब पीरा जो सुमिरे हनुमत बल बीरा जय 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 हनुमान गोसाई कृपा करों गुरु देव किनाई जो सत बार पाठ कर कोई छूटे बंदी महा सुख होई जो यह पड़ हनुमान चालिसा होय सिद्धि साखी गवरीसा तुलसी दास सदाहरी चेरा कीजे नाथ रिदय महडेरा पवन तनय संकट हरना मंगल मूरति रूप राम लखन सीता सहिता रिदय मसं सुरभू पसियावर राम चंद्र प्रियो राधावर कृष्ण चंद्र प्रियो उमापति महादेव प्रियो पवन सुतहनु मान प्रियो बोलो भाई सबसंतन प्रियो अरी ओम आनो बद्राक्रतवो यंतु विश्वतो दब्दासो अपरितास बुद्विदा देवानो यता सादमिदा बुदे असन्न प्रायुओ रक्षितारो दिवे दिवे देवानाम भध्रासुमतिरूजु यताम देवानाम रातिरविनो निवर्टताम देवानाम सक्यमुपसे धिमावयं देवान आयुपतिरंतु जीवसे तान् पूर्वया निविदा भूमने वयं पगं मित्र मदीदिं दक्षमस्रिदं अर्यमनं वरुनं सोममस्विनां सरस्वतिनस्वगामयस्करतं तन्नोवातो मयोभुवातु बेशजं तन्मातापूतिवितत्विताद्यों तत्ग्रावानसोमसुतो मयोभुवस्त दस्विना स्रुनतं दिष्नायुवं तमीशानं जगतस्त सुचस्पतिं तियं जिन्वमवसे भूमहे वयं पूशानोयता बेद्सामसद्गुदे रच्षिता पायुरद्द्धस्वस्ते स्वस्तिना इंद्रो अृतस्रवान स्वस्तिना पूशा विष्ववेदान स्वस्तिना स्थार्शो अरिष्रनेमी स्वस्तिना अहस्पगेदातू पुषदस्वा मरुत पुष्मी मातर शुबं व्यावा नो विदते शुजग्मया अग्नि जिर्वा मनव सुरा चक्षसो विश्वे नो देवा अवसा गमन्मिया बद्रम करने विश्वुयाम देवा बद्रम पश्ये माक्षविर्य जत्रा स्थिरे रंगे स्थुष्चुवां सस्तनुनि व्यशेम देवरितं यदायू शतमिन्नु शरदुमंति देवा व्यत्रा नस्चक्रा जरसंतनुनां उत्राशो यत्रा वितनो भवंति मानो मध्यारी रिष्यता युनु गंतो यो शान्ति रंतरिक्षम शान्ति पुत्रिविशान्ति रापस्चान्ति दोषदया शान्ति वनस्पतया शान्ति विष्वे देवा शान्ति रम्म शान्ति सर्वं शान्ति शान्ति रेव शान्ति स्वाम शान्ति स्वाम शान्ति रेव शान्ति स्वाम शान्ति रेव शान्ति आप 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 कर दो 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 ठаксमी के पेन घिके unified स्वाले की जा भीगा का जोगे दब कीजी मुआ तरहें जातरी है कि गाडि एांकडू ऑडिक बडह मोज वर और को काला है कर दो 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 कर के दो कर सूआ़े भूग दूँखे कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो हुआ। कर दो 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 कर कर दो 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 कर कर कर दो कर दो हुब हुआ है तुम्हारी चुलाता नहींत तुम्त परेस्टूने करत के खारेस्टूने में तुम्तार से खारेस्टूने के ऊखुड़ के विद्सटूनका तुम्ता घ्रकार्सूने के समखें। कर दो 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 कर दैती है कर दो कर दो कर दो हिए तु माराई झाल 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 सीता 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 सा सर्वदेव मैं, सा को मैंने सिता कर दिया है, सा मानी संकेते सिता क्यों, क्योंकि ये सितोक निशत का मन्त्र है, लेकिन सा सर्ववेद मैं सा मानी सा, मूल सूर, सा, रे, गर, म, प, ध, सा, सर्ववेद मैं, सा, सर्ववेद मैं, सा सर्वदेव मैं, सा सर्वदेव मैं, यति भी सा सब सुत्र के आगे नहीं है, सा प्रारंब मैं ही, लेकिन विशेश सरल्ता के लिए, सा सर्वलोक मैं, सा मिंस, सा सर्व किरती मैं, सा सर्व धर्म मैं, सा सर्वाधार, सा कार्य कारण मैं, सा महालक्षमीर देवस्य, सा महालक्षमीर देवस्य, भिन्ना भिन्न रूपा, सा भिन्ना भिन्न रूपा, सा चेतना चेतना अत्मिका, सा चेतना चेतना अत्मिका, प्रारंब में ही सा है ताकि सा सरल पापती है और सामानी तलगाजनदू उसका यह अर्थ करता है सीटा सर्व वेदमाई सीटा सर्व देवमाई सीटा सर्व देवमाई आप कहेंगे कि आपको क्या अधिकार पहले मंत्र में साहे, मंत्र के आरम में बिरहर जगर साहे, यह आप परिवतन कैसे करते हैं, यह रिशी का अधिकार है, आप अस्तकेप कुं करते हैं, आप कह सकते हैं, रिशी नहीं कह सकता, आप कह सकते हैं, कि रिशी जानता है कि तलगा ज्रोडू बराबर करी रिए लेकिन आप मना करते हैं लेकिन मेरे दादा जी मुझे कभी कहते थे बेटा मुझे वो लो आ गई उनकी याद वो कहीं आए वो कहते थे बेटा मैं कितना तुम्हे रामायन समझा पाऊंगा क्योंकि मेरी काया काम नहीं कर देए मुझे रामायन पढ़ाने के लिए बैठते थे तब मेरे दोनों हाथ पकड़ कर बैठते थे और पाठ पुरा होने के बाद दोनों हाथ पकड़ कर खड़े बड़ी उनकी तो वो कहते थे बेटा इच्छा तो होती के सब उडेल हूँ लेकिन में कितना क्या हूँ यह हूँ पुराने बूल याद आ रहे हूँ तब एक एनवास शब्दतों में प्रयोग कर रहा हूँ सरलता की दादा तो कहते थे कि मैं तुझे कपड़ा देता हूँ रंग देता हूँ पीछी देता हूँ यह उपादान कारण है गीता का रंग तु अपने ढंग से भरना रंग तु अपने ढंग से उसको कलेवर तु देगा मेरी समझ में शब्दकार्थ है कि गुरु क्रिपा का कैंडवास देता है और प्रेम की पीछी देता है और उसमें जितने रंग होते हैं जितने रस होते हैं वो द्रावन ये पदार्थ सुनवाय में फिर एक बार मेरी प्रसन्नता विख्त करूँ कि कल आप कथा पदार्थ को एक अर्गनिया कथाकार तो मुरहरी बापु जैसे कहीं आएंगे चले जाएंगे लेकिन अनन्त तो एक मात्रहरी कथा है और इस कथा को अर्ग जब व्यक्ति नहीं व्यक्ति तो ठीक है यह प्रभु की क्रिपा कि मुझे अवसर भी लागाने का शीव से प्रारंब हुआ कई आए कई गए लेकिन कथा आज भी वही कि वही इस कथा को अर्ग दिया जाए कि हमारा जग्दिश्ट रिविरी राम कथा पर पीएचडी करें तो यह कथा को अर्ग है मुरादी बापो को करें आदमी तो प्रवाह में कित यह मेरी समझ होनी चाहिए यह दिपी कथा के साथ मेरा नाम लिया जाएगा और उसका मुझे आनंद है गुरु कृपा राम कथा शब्द सुनोगे तो तुम्हे कभी न कहीं मुरादी बापो की आवाज सुनाएगा कल में रहू न रहू इक क्रिपा है यह भगवत क्रिपा है आदमी का कोई काउशल्य नहीं है यह मैं ठीक से समझ रहा हूँ और दुआ देना मेरी समझ बनी रहे जीव है कब वृत्ती बदले क्या ठीकान कब कमजोरियां प्रवेश करे क्या ठीकान इंद्रिय द्वार जरोखा नाना तुलसी कहते हैं इंद्रियों के द्वार छिद्रमय है जरोखे हैं विशय का वायू कब भी अंदर आ जाएं और समझन के बीब को बुजा दे क्या ठीकान सावधान सादक लेकिन कथा का मुल्यांकन हो रहा है इसलिए मुझे बड़ा इंदर होता है कथा पोखा भी जो यह मुरारी बापु रही है कि हमारी पुरानी जो पद्दत ही है शोबूत भागवत की कथा और आंगा कहीं किसी ने देखा कि कोई बैन और भाई में कथाकार को नेपकिन रखकर ऊपर बिठाया इस पोथी को ही बिठाया हालो मुरारी बापु कता कहाना थे नेपकिन मुको मत आउपर अन बापु तुम बेही जाओ नहीं नको पोथी श्रिंग पर है पोथी शिरोधार्य है वक्ता तो शरणागत है शरणम प्रपद्य शरणागत है और ऐसी कथा का मुल्यांकन बवदिक जगत में होता जाई समाज के आँख खुल रही है वरना कथा मानी पुन्य कमाओ कथा मानी पित्रूओं का मुक्ष कराओ कथा मानी पीति पिताई बातें एक आदमी एक भागवत कथाकार के पास गया था मुझे स्वर्ग चाहिए सुना है कथा से स्वर्ग मिलता है सुनाओ पातला पारायन वोले कलियूग है एक कथा से स्वर्ग नहीं मिलेगा चार कथा करानी पड़ेगा क्योंकि क्योंकि कलियूग में सद ग्रंथ की असर भीक थोड़ी कम हो चुदी है इसलिए उसमें भी थोड़ा उर्जा कम हो गई है बेई चही बेद क्योंकि हमने वेदों को वेचा है मानस कहता बेई चही बेद इसलिए कभी अखा को कहना पड़ा व्यास जो शब्द में बोलता ने लेकिन अखा ने बोला इसलिए बोलता व्यास वेश्यानी एकजपेर विद्या बेटी उचेरी घेर थोड़ी सी विद्या आदाम की लड़की को विव्यास और इनको और उसको बाजार में रख दिया कि तरह कड़क निवेदन और वश हो तो वो शब्द जो खाने पर उसके साथ वैश शब्द जूड़ देते मैं नहीं जोड़ूँगा क्योंकि किसी को दुख लगे लेकिन और शब्द में दो दुख कहा था दोनों ये कहें ऐसा कहते हैं दोनों व्यापारी है और शब्द तो मानस में लिखा है बेच अही बेद धर्म दुही लेगी जो वेद को वेचता है और धर्म को दोह लेता है शोशन करता है पिसुन पराई पाप कही लेगी चुगली खोर निंडक जो दुसरों को उसके पीछे उसके दोशों का किर्थन करता है उसकी जो दुरगती होती है भरत कहते हैं मेरी वो दुरगती हो यदी मैंने कभी मेरी मां को कहा हो कि राम को वन देना और मुझे राज देना इभरत का अयोध्यकांड आले खित निवे तक है तो कहां कि स्वर्ग तो देगी कथा लेकिन धर्मग्रंथों की उर्जावी कल्यूक के कारण थोड़ी कम हो चुती है पहले एक कथा से उत्मुक स्वर्ग मिलता था अब चार कथा करो तब ही मिले अच्छा 28 दिवस बैसी है तो साथ साथ दिव लेकिन मुझे तो कोई काम नहीं यही काम है वक्ता ने का लेकिन एक कथा का चार चार जार रुप्या है तो 16,000 देना तो उसने ग्राहक की तरह कथा सुनी कथा कार्ण व्यापारी की तरह कथा सुना रहा है कथा पुरी होई कथा में परिक्षित का मोक्ष हुआ यहां ये आदमी कुछ दिनों को बाद मरा तो स्वर्ग के द्वार पर नहीं नरक के द्वार पर खड़ा था अधिकारी गणों से लड़ाय करने लाता है मैंने चार कथा सुनी चार जटगड़ा दिया और मुझे स्वर्ग मिलना चाहिए बकवास मत कर जैने संभडावी चे नहीं आठ दिवस पेला आए उसे याठ दिन पेले मरा और यहां है तेरी प्रतिक्षाम है सोचिए जिस कथा को इस रूप में देखा जाता था कि पुन्य कमाओ प्रतिष्ठा कमाओ ठलाना भाई में वह भागवत कथा किरवाई अच्छी बात है रामायन की कथा किरवाई लेकिन आज हर एक क्षेत्र से हर एक एंगल से कथा का मुल्यांकन हो रहा है वो मेरी प्रसंड़ता का रिश्ए कहीं मुरारी बाप वहाएं के कहीं है भी छोटे मूटे घोटे नाटे असली नकली मंगल मुराणी अच्छी बात है कहीं नामधारी कहीं वेश्धारी वक्ताओं जो जरूरी है आएंगे लेकिन चले जाएंगे कथा का मुल्यांकन होना चाहिए कि समय समय पर इस माध्यम ने विश्व मंगल में क्या योगदाम दिया है क्या अर्ध दिया है सकल लोक जग पावनी गंगा तो मेरा यह परम सवभाग्या यह यह मिला तो वरन के रूप में जब कुछ मिलता है क्रिपा से कुछ मिलता है तब कुछ स्वाधिन्ता भी नीती है कुछ स्वातंत्र भी गरंथ परदान करता है गुरु परदान करता है तो दादा कहते है मैंने तुझे कैनवास कपड़ा दिया है पीछी दिया है रंग दिया है अब तेरे ढंग से माइकल एक पत्थर देख ले और उसमें से एक संदर शिल्प बना दे पिकासो एक कैनवास मिल जाए और अदभूत विश्वा प्रसीद चित्र निर्बीत कर दे वेसे गुरु क्या देता है कृपा का कैनवास प्रेम की पीछी और कहे तुझे स्वातंत्र देता हूं फीर मेरा स्मरण रखकर उसमें रंग अपने ढंग से बरना इसी लिए सीता सर्ववेद अधिकार है अधिकार का उप्योग एहंकार से नहीं करना चाहिए अधिकार का अर्थ अधिकार का उप्योग लोक मंगल के लिए करना चाहिए विश्व मंगल के लिए जग मंगल के लिए मंगल करनि कल मलहरनि तुलसी कथार हुनात की लोक मंगल हो सीता सर्ववेदमाई सीता सर्ववेदमाई सीता सर्ववेदमाई मैं इसलिए स्पष्टता करता हूं क्योंकि मेरे शुरुता इतने इतने अभ्यासू और खोजी बनते जा रहे है कि कि इसी ग्रंथ का नाम दूँ तो फिर कभी न कभी वो ग्रंथ खोल करके स्पाध्याई कर दो यह मुझे अच्छा लग और उसी में आप केबल सा देखो और मैं सीता बुलवाया तो आपको लगया कि बापू की चुक है कि बापू ने कुछ गलती कर दी है गलती हो सकती है वक हमारे युपी के कथाकारों का फाइद है कि नापकर सिक्स्टी मिनिट बोलते हैं नापकर जाब मैंने कहीं नेकल बिंडु जी का स्मराण का एक गंटा कहीं महापूरुष ऑशो बोलते थे डेढ गंटा डेढ से जज़ादा यह अची कृपा की डेढ बोलते थे डेढ और हमारे प्रोफेसर तो पौन घंटे ही बोलते हैं 35 मिनित पौन घंटे आदी हैं कम बोलने से चुक कम होती है आज राद को जाग रहा था यगन के पास थोड़ी दिर बैठा फिर जूले बैठा जाग रहा थे मेरी एक चुक पकड में आगी कि मैंने पहले दिन निवे जन किया था कि अशाड़ी नौरात्र तो इसमें मैंने चुक से कह दिया कि रामदेव पिर नौरात्र भादरवा महोई पछी मन भादरव हो याद है और मैंने पहले दिन आपको अशाड़ का तो इसलिए तुरंत आज रात को मुझे इसमरण में कि उसी दिन भूल से मैंने अश पहत्र भादरवा महोई जी रामदेव पिर को मानने वाले लोग उसमें रामदेव की कथा कराते हुए भादरवा महोई तो मैंने अशाड़ में ऐसे भूल गया तो कुछ बाते ऐसी नहों हो जाएं कि गलत भेहमी बन जाए इसलिए एक ही बार सा है औरे मंतर और आज में सा और कल से मैंने सा बिलकुल बोला नहीं सीता सर्ववेदमाई एक कृपा के कैनवास पर प्रेम की पीची से बरा हुआ रंग है आखो वाले देखें और कृष्ण मुर्थी ने कहा कि आख पर भरोसा मुद करना कि आख तो अंदेरे में तुमारा खुद का हाथ भी नहीं देख सकती जगनाथ को कैसे बीट पर इसलिए दिव्यम्ददामिते चक्षू दिव्यम्ददामिते चक्षू हूँ पस्चमे योगम मैंश्वरम पस्चमे योगम मैंश्वरम अर्जून मैं तुझे आख दूं तब मुझे दे अपनी आख अपना हाथ उंदेरे में नहीं देख सकती और वोही आख दूसरों के दोश कितना देख लेती हैं खला में ये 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 तो यह मेरा रंग है दादा इंडी में थोड़ा सिखाते थी मुझे संस्कृत का उसका अभ्याज रहा कि संस्कृत की बात आती थी संस्कृत ग्रंद हमारे हरे रंग के कबाट में बरे रहते थी कि यह बात होती दादान मुझे थुड़े शेर उशाई निशिखा लिए कि बेटा तू शेर फ्नेक जे दादान थुड़ा कहा था कि तू फिल्म का गीत गाना मुझे छूट दी ऐसा मुझे मैसस होता है कि बेटा रंग तू कथा की रंगोली बना और तेरे डंग से तू रंग और ऐसी रंगोली बना कि कोई माई का लाल अपने पैरों से एने रगदोली में सके कोई पैरों से उसके रंग को मिटा न सके इसको हटा न सके ऐसे रंग दाशिए कि इसलिए सीटा आपके मन में बविश में प्रस्टन उठे गरंद देख करके सीटा कहां से आ गया यह साख क्यों डाल दिया यह अपना रंग और और मैं बिलकुर सभान हूँ यह गुरु कृटा दादा न तुरा कहा तक बेटा कभी ओशो की कोई बात कहना दादा को ओशो को नाम का भी ख़बर नहीं गुरु स्वाधेन का दियता है अनुराग से पूजा करो तो पुझ मिलता है और पुझ मिलता है तो प्रियतम मिलता है इमान स्पक्र पूजा की नहीं अधिक अनुरागा उसके बाद पुझ मिलता के ही अवसर एक सखी सिय संग मिलता है पुझ मिल गया मर्ग दर्शुक मिल गया पुझ मिल गया तो प्रियतम मिल गया यह करम है तो यह साएक ही बार है मंत्र के प्रावन प्राश सीता तो है लेकिन सीटोपनी शरह सामता मतलब है सीटा के और इंगीट करता सीटा सर्ववेदमाई सीटा सर्ववेदमाई तो सीटा तत्व सर्ववेदमाई है और वेद तीन है चौथा तो बाद में आए जो कल बात हुए त्रिवेदी तक ही सर्नेव थी चतुर्वेदी वत्थी द्विवेदी त्रिवेदी फिर चतुर्वेदी लाकि त्रिवेदी कलका स्मरन करें त्राई सांक्यम योगा पशुपति मतं वैश्णवमिती प्रभिन्ने प्रस्थाने परमिदमदः पत्यमिती चै अरुचीना वैचित्या द्रजुकुटिलनाना पथजुशा निर्णामे कोप् त्राई सावन महिना आराया जूम के आया सावन जूम के रियर्सल हो रहा है महादेव की पुजा का महोक्षा खटवांदं परशुरजिनं भस्मपनिना कपालं चेति तववरदतं रोपत करणं सूरास्तां ताम्रुत्विल्दधशितु भवत्भू प्रणिहिता नही स्वात्माराव इशयम्रुगत्रुष्णा ब्रह्मयनी नमामीशमीशान निर्वान रूपं विवोंग्यापकं ब्रह्म वेदस्वरूपं निजं निर्गुनं निर्विकल्दं निरीनं जिलाका सिर्वानास वासंपजे बाप अशाधी बीज शंकरना कपाल माजे बीजनों चांद छे इजोवानू प्रवेशद्वाए चे यह अशाधी बीज महादेव के भाल चंद्र का निमंत्रण है या बीजने आधारेव यो आये आसितगीरी समस्यात कज्यलं सिंदु पात्रे सुर्तरु अरशाधा लेखनी पत्र गुर्वी लिखतीयदी गुर्वित्वा शार्वा सर्क्रमान। तद पितव गुनानाम वीश पारण सयाती तो वेद मई है माता और सीता वेद मई है तीनों वेद सीता के गुनगान वेद भी नहीं गापाते हैं वेद का क्रियाकांड सीता में है वेद का उपासनाकांड सीता में है और वेद का ज्यानकांड सीता में वेद का क्रियाकांड सीता में राम की लीला में सहचरी बनकर क्रियाकांड बताएगे वेद का ज्यानकांड सीता ने जब अगनी प्रवेश की बात आई तब मुस्कुराते हुए समझदारी के साथ प्रेम के साथ समझ गए कि ये तो सब लीला मात्र है नाटक मात्र है समझ के साथ उसने अगनी में प्रवेश किया तो वहां जान की ज्यानकांड मई है और निरंतर अपने प्रियतम के श्मरण में अपने पैर के तलवे पर निगाहें डाल कर निरंतर राम का रटन करने का स्वरूप सीता का वेद की उपासना मै कांड का सिंदिद्ध। और व्रम्मा सर्जन करते हैं विष्णुपालन करते हैं शीक संगार करते हैं तो उद्भव्सिति संगार कारिंद्ध। यह तीनों का काम सीता केली करती है इसलिए सा सर्वदेव मै यह तीन देव मै सा सीता तो सिद्ध होता है इस सरवदेव मही है सिता के हाथ में इंद्र है सिता की आँखों में चांद और सूर्द है सिता के पेट में सिता के उधर में वरून है सिता की जिहवा में शीतर अगनी है सिता के करण में शुरूती है सिता के चरण में भक्ति का नर्तन है कंकन किंकिनी नीव पर धुनी सुनी कहत लखन जनरा मर लए भुजी सिता सरवदेव मही प्रत्यक इंद्री पर इंद्रियों के देवता होते हैं मां सिता में सरवदेव समाही तक है साथ अत्वा सीता अत्वा कुछ नहीं सरव लोकमई तीन अलोग सब तिन तिन की गिंती है यहां स्वरग मृत्यू पाताल सीता तिरों जगह है यह पाताल ने दुर्गा के रुप में मैं एक दिन पहले का कि सीता का जो रूप है इसमें एक रुप दुर्गा भी है लक्ष्मी भी है किर्धी भी है श्री भी है कि तो पाताल में हैं कि सीता पृत्वी पर है दुर्गा के रूप में जहां देखो पृत्वी की तो बेटी है पृत्वी में समाई है तुल सिदाजी ने रामाग गिना एक गरंथ लिखत छोटा सब उसमें सीता के दो विवावीद विवादित प्रसंगों का जिक्र किया एक सीता की अगनी परिक्षा और एक सीता की भूमी प्रवेश उसमें तुलसी रामाग ग्या में कहते हैं कि सीता की अगनी परिक्षा है ये शुबह ये शुकन ये मंगलव है ये जगत के लिए वरदान अगनी परिक्षा है किसी की अगनी परिक्षा शकुन है लेकिन तुलसी का इशू है लेकिन तुरसी कहते हैं सीता का पुर्थवी प्रवेश्ट ये अमंगल है कोई बुद्ध पुरुष जगत में आए ना उसकी अगनी कसोटी विश्व के सगून है लेकिन वो विश्व बुद्ध पुरुष चला जाए ये जगत के लिए अमंगल है कि सीता के में कल लिख कर लाओंगा मेरे समूर्थी में उसका बावारत है शब्द में प्लीज मुझे कल तक कल का सुमूझ तो पढ़कर आपको साधार बता दूंगा कि दौनों घटना मैं उस पर बड़ा मुझे गुरु कुरुपा से मैं उसको बोलना चाहता हूं कि एक प्रसंग को जबिया जबे हैं और नर्सी मेता की हारमाला का प्रसंग सगून है अपने को पीडा हो जाएं नर्सी मेता को ऐसा हुआ हरी चंद्र ने वे चाही ज़ो पड़िए कि एसे ऐसे महत्तम व्यक्तियों की भी अगनी कसोती हुई हम और आप किस खेप की मुझे हुऑ यह सगून है यह डादस है आश्वासन सगूप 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 लेकिन बुद्ध पुरुष की विदाद जीसस जब गया सुक्राथ जब गया बुद्ध जब गया अमंगर बताया है गुजराती में लिखा है गौमती ये घुंगट तानियों अन तेदी रोयों रन छोड़ जाए जो कृष्ण ने प्रयान किला तो गौमती नदी मुर्चिपा गया इससे नहीं देखा जाएगा गांधी गये अनगनीत आँखे रोई थे बत्पुर्शो का जाना हमारे लिए गाता है इसे लिए लगता है ये पल क्यों आई हमारे समय में ये पल क्यों आई कि शर्मद गया मन्सूर गया पैगंबर गया कि संद्की द्रश्टी कि इतनी विलक्षन होती है इतो रामाज्या का भाव है कि एक प्रसंग को असगूल एक प्रसंग को सगूल बता है कि पूरी बिलक्सी द्रश्टी यहां प्रगट होती है तो सीता त्री लोक मही है पृत्वी पर तो है अपना माटे तो सीता पृत्वी पर क्या हमारे पास तो अपने पास तो बिलकुल गुजरात में है मां कि तो सीता प्रसंग को अपने पर कि तो सीता है त्रिलोक मैं पावते गड़ती दूतर्या आपाई एवसायू चाहपाने पावागड़ वाली रे पावड़ द्रिलोक मैं आपाई रे माचात गड़र तूतर्या माहापाई ये रा आपाई वाली रे प्रुच्वी पर है के वाइष्णों देवी है और सीत पृत्वी की बेठी ये पृत्री में समा ति आई या और वेद वती के रूप में या श्कीbas कि अन। या थोड़ा थोड़ा है कि वेद वती शिरबद्रज की कण्या कासि ने स्रें कि एक वेद्वक्त की दिवात में बीच में कह गया आनंद रामायन से देवी भागवत से अध्भूत रामायन से बिलग बिलग कथाने से मैंने गुरु कृपा आपको बाटी लेकिन वाल में की जी सिता जी के बच्पन की बाल निला की कोई चर्चा नहीं करते हैं लेकिन उसके अवतरण की चर्चा जरूर करते हैं इसी रूप के वेद्वती उतरती हैं और शिरत्ध्वच की कंण्या है हिमाले में आई आस्मा से क्योंकि सर्वलोक मैं और फिर हिमाले में आकर वेद्वती शिरत्ध्वच कंण्या तब करती हैं बहुत सुन्दर है और रावन तो सुचंद विचरन करता था इतने वरदान और इतना शक्ति संपन्न आदमी था कि उसको कोई प्रतिबंध नहीं सुचंद जहां जाए बास मन फावे वैसे गुमता था तो हिमालाई तो अक्सर जाता था क्योंकि उनका गुरू वहां बैठा है कैलास शीव लेकिन केवल गुरू के दर्शन के लिए नहीं विचू गुरू करतो कि सिरी शिमनी को देखा उसको सताया किसी को यह किया यह किया बहुत हट से सब के पीछे लगा था यह आद भी तो वेदवती को देख गया और वेदवती को देखते ही यह आकास से उत्री पराशक्ति वो शिरद्धवज की कन्या को उसका एक निमीद उसका जो वो रूप है और वो तपस्या में लीन है और रावन उसके प्रति आकर्शीत किसी के संदर्य के प्रति आकर्शीत होने के पीछे तीन परिबढ़ काम करते हैं आपका अनुभव क्या है सोचिएगा हॉमवर्ग करिएगा मेरी बात के वल सुनिए गाब परको राम को पुष्ववातिका में देखकर महजान की आकर्शीत क्यों वाई अवाई मारो रंसे दादाए नो तुकी को राम को देखकर वो एक सक्षी प्रेम भी बस क्यों हो गई वाई देखते ही भाव मैं क्यों हो गई जिस स्थ्री को राम का नाम तक का पता नहीं इसलिए नाम नहीं बता पाई देखन बाग कुमर दो यहाई नाम तक का ननाम का पता नगाम का पता और जैसे अंग्रेजी में और ख़बर जगे कि पहली नजर का प्रेम क्या कहते हैं इंग्लिश में लोग ठैंक्यू तमने आवड़े से अंडरीजी मारे तो हैं जान मुत है अब मैं आपको क्रमश जिस तरह दादाने मुझे एक एक शब्द पिलाया ऐसा मैं तो अपने रंग से पो ले रहा हूं वाकि यह एक शब्द की गहराई तक ले जाते सब्सक्राइब आज में कोई प्रसंग और पात्र या कोई शब्द लेकर बोल रहा हूं इसके पीछे कुँए उपरे लोगे इतले अवेडा मावेज तक इस रूप में मुझे इसमरण एक एक शब्द लेकर मेरे तिन तिन दिन का अभ्यास निकल जाता था वही शब्द की बेटा ही ऐसा क्यूं कहा है ऐसा क्यूं कहा है इसा उसमें तिन दिन निकलते बड़ी महत्तिक रिपा ह बड़ी महत्तिक रिपा है एक बात बीच में भी मैंने एक बात तो एक बात कहीं कि मैंने राम जी के आथ में से दनुश्बान क्यूं ले लिए उसका बीच कहा था मैं छोटा था सुमन भाई हम खेलते थे राम जी मंदिर के वोटे पर हमार सादू के मेरी उम्र के सब तो गाओं में इस सब गाओं में जो रहे सब गाओं में कोई खिलोने नहीं होते थे उस समय मिलते थे जन्माश्टमी के मेले में तो पैसे नहीं थे तो खेलना कैसे तो देहाती लड़ हम लोग मेरे साथ खेलने वाले सब जो सावनानी हड़ी होई ने ना दनुषबार बनाता है मैंने अभी बनाया मैं देख रहा था तो दादा आ गए और मैं सली पकड़कर ऐसे बैटा था कि मैं देखू कि मैं भी बनाओ उसी समय दादा ने मेरे हाथ से सावने की सली उठा कि खोटू खोटू ही शस्त्र नो बनावा इसा धुना देख रहा था ऐसे सली तोड़ी और निकल गए यह बीज बजपड में बोया था उसी बीज ने उसी वीचार बीज ने राम जी मंदीर से राम के हाथ में से धनुश्मान उतरवा दिए खबर नहीं होती अगिनाथ चीत में कि कब क्या बोधिया है और कब क्या पनप्ता है वरना राम के हाथ से धनुश्मान उतर लेना यह तो गुरु कृप्ष बाकि तो कई धर्म गुरु को तकलिप हुई बोले नहीं यह उनकी उदार था कई साहित्तिकारों को तकलिप हुई वो बूले नहीं ये उसका विवेक अथवा तो बूले तो जरह मुस्कुराते हुआ ये टाना मार कर बूले कि बाप्प को कौन समझाया है गांधी जी के हाथ से चर्खा ले ले तो कैसा लगता है वैसे राधनुश में बाप्प तो बाप्प से ये वो लोगो कई नहीं मने चौटिया भरता था पर मारी माय का नेवा भी घ्याने के दम नो रोग नो दिवा हर एक घटना मेरे दम दम में मेरे स्वास स्वास में पचा ली गए करन वेईद हुआ था अब तो सबराजी है लेकिन मैं बहुत समय के बाद ये स्मृती ताजी हुई कि ये मेरे मन में क्या है वैसे तो शस्त्र की तो बात स्वभाव में ही नहीं ये तो सिधी सी बात रही और गामडा में बली शूशाच्ट अनि खोटा गोडा शू जग्दिश भाई एक कविता आपी चुवित भाई आपी जग्दिश भाई नीक कविता कहो ने क्या सुधी फटकार शो मैदान मा गोडो कहो ने क्या सुधी फटकार शो मैदान मा गोडो जिवन छे बैट माटी नू बैनो छे लोह मा गोडो भले थोडू रमो साचू रमो सारू रमो यारो थशो आउट तो प्यारे हशे आघात मा गोडो गणा आएवा अने चाल्या गया मैदान छोड़ी ने चता पन एक धारो आफरे आकाशमा गोड़ू अहम राखी रहो अननम अहम राखी रहो अननम चता छोड़ी जवू पड़शे तो यह मैदान तो छोड़ू पड़शे यार करे सवने अहीं धूर चाटता पड़वार मा गोड़ू शुवित बैने कविता पन साथो साथ लो काले हूँ चुकी गया प्रेम से दुनिया को छलकाए उसको ही सीता कहते हैं सरीता बन कर बहती जाएं उसको ही सीता कहते हैं चांद स्वयम है फिर भी अपने होने से परितोष कहां बन कर चांदनी जग पर छाएं उसको ही सीता जो सीता कार्थ चांदनी है सीता कार्थ चंद रहें सीता भाः चांद स्वयम है फिर भी अपने होने से परितोष कहां बन कर चांदनी जग पर छाएं उसको ही सीता कहते हैं धरती कितनी कई सदियों से कन-कन धर कर बैठी हैं राम की पत्नी होकर आएं उसको ही सीता कहते हैं त्याग समर पड़दान विशाल रदय से बहती शीतलता और हुआ बन कर चा जाए और दुआ बन कर चा जाए उसको ही सीता कहते हैं आंसु के हलसे बोई धरती ही अच्छे फल देखी मर्म सरलसा ये समझाए उसको ही सीता कहते हैं दो रचनाए मांड जुकेला आ मस्तकने आपना चरण मास थापोरे नफरत वैर ग्णा कापोरे सत्य प्रेम करुणा आपोरे आज एक ब्याने कविता लखी थी पन ये टली बधी अगरी अती ने अटले में मुटी ने तमारे जने रचनावी ने सरल आपके मारूई गजो त्येवों अगरू ने क्यों ब्यान हुज को जो तमेज कविता लखोई हुँ कैसे अगरू ने सरसे सरस थी इंडी मा थी अगर आपने का इंखाल हुजी ने जे पंथ छे जानियों मा जान्या विना नो जाओ अगर कविता नो जवदू जे तुशार बाईनो अर्ग्य पाण तुशार शुकू बापु कथा मा जे सहज भावती तमे भाशा भागी रती मा विचार दीप तरता मुको छो कथा मा जे सहज भावती तमे भाशा भागी रती मा विचार दीप तरता मुको छो एमा भाशा बेत तो क्या ही ओगड़ी जाएजी सिरी वाचे अपनी बोली में बोलते हैं और कभी-कभी बड़ा विद्वान भी मूल बोली में आ जाता है एक मिनिट में आप जो प्लीस गीता का एक श्लोक है बेटा धारतर अश्ट्रान स्वबांधवान उसके बाद स्वजनम ही कथम हद्वा सुखिना स्याम माद स्याम स्याम नॉट श्याम नॉट श्याम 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 गवर तुल्शी का शब्द यदि इसी रूप में उठाओ तो बिलकुल तवपदी भाशा में अर्जुन बोला स्वजनम ही कथम हद्वा सुखिना स्याम माधव ए माधव स्वजन कुई हत्या करने से कौन सुखि होगा यह तो दार्ग राष्ट के जो जो दृत्राष्ट के स्वबांधवान हमारे सब मांधव है यह स्वजन को माद सुखिना श्याम माधवा इसी रूप में अर्थ होते स्याम के फिर यह कही अर्थ है गीता के भास्ती में तो हजार हजार टिकाए हो चुकिंए गीता पर कोई भी लोग इस रूप में लो तो कभी कभी तौल्पदी भढशा मावी चाय उपड़े जैसे तुलशी शाका उपियो करते है, साका ही करते, शाम नहीं बोले, शाम, अपने कभी सोचा है, ऑश्व रजब जी पे अपने उच्छार थे, और अंग्रेजी जेने, अंग्रेजी के जो लोग है, मैं तो नहीं ज्याऊ, लेकिन अंग्रेजी वालों को तो श्चरी होगा कि उसके अंगरेजी उचारने बिलकुल फिल कुद के थे अंगरेजी बाद अमिरिका इंगलें वाले उसके उचार जो करे मुदार मुझे मेरे उचार वो थापड़ा होगा जो है उसीन आ आ आ आ दिला नी पर आम नम शर्णाई राखे तो कहीं इनो वागे एने ने हो ठाड़ वा पूताना जोई काले ओला पाइप पावाड़ा जेता दवे साहिब ने कौन तेहने पोताना होट जे बशीर बद्र साहिब नो शेयर हो जोटने कामे लगाड़ो बातों बातों में मस्कुराया कर असीन होटों को कामे एक अब तो उपली उट से तो मेरे गुरू की कृपा के कैनवास पर मैं प्रहम की पीजी लेकिन मैं जब कुछ रंगोली भरता हूँ तो आप अभी अपने-पने कटोरी में रंग लाकर मुझे दे रहे इसमें आपका भी हिस्सा है यस मैं उसको कुबोल कर दूँ इसी की कवी था किसी की गजल किसी का वक रंगोली में आप सब का सहयोग है इसलिए राम कथा कि रंगोली हम सबने मिलकर बनाई है तलगाजडान आंगडामा बनी यहनो मने आनन चे पड़ रंग तो आप भी लाए हैं अपने-अपने कौडी उलावी नदिपावली सजाएं तो कितने शायर कितने कवी कितने विचा प्योग करता हूँ जो मुटा-मुटा यगन होई ने पच्छी गामणाना मानसो आम नानकडी विवाटकी महगी ले जाए गौर दादा आये होमी दे जो ने इतले ब्रामन पच्छी इपन इक नहीं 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 अटलू शुलावी नहीं चेटलू लावी शर्द्धानों कि मैं क्या नइविद्यत्यरू करता को मेरे विचार का इस चप्ती चोखाज है और नइविद्य के रूप में जब आप कोई कवीता कोई व्यासपीट को आप देते हैं तब उसका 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 रूप ही बदल जाता है तो मैं जो चोखाने जोई में अपने खावानी लेकिन वो ही चावल ठाकोर जी के चरणों में रखो तो अक्षत बन जाता है अक्षत को देखने के लिए भोगने की इच्छा नहीं होती सीर पर चढ़ाने की इच्छा वो ही चोखा, वो ही चावल एक वाट की चावल तुमारे किचन में है तो चोखा बनाओ भातोरो यही भोग की इच्छा होती है वो ही शंकर के पर नमस्षिवाए नमस्षिवाए चावल चड़ाओ और जब अक्षत का रूप ले देते हैं फिर भोग द्रश्टी नहीं फिर प्रसाद हो जाता है इसको भोग निए अबता चोका बेगा करीन आओ खीर करी वो लोगों नथी कर दा पच्छी को करें इवाद जूदी आत्वाद कोई धर्मगुरू के के तम्हें मने दूद थी नवडाओ क्या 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 लोगों दूद थी नवडाओ पसी पाइपलाइन थी दूद नीचे आवे हजारों लोगों ये दूद नी तपेली उभरे और पसी एनी खीर बनी नखाए आशूज है दर्म को गलानी दर्म से ही होती है अधर्म से कभी नहीं होती है अधर्म के कोई त्रेवर ने की धर्म को अंधेरे की ताकत नहीं हो जाले को बस में बूत करे अधर्म से गलानी लभवति भारत धर्म को गलानी होती है तथा कथीत धर्म से अधर्म क्या करेगा धर्म को क्या करेगा दम्मेवा मच्छर होई न परतिकार शक्ति जिसकी बौड़ी में है मच्छर काते तो भी रूग नहीं होता क्योंकि अंदर ताकत है धर्म यतना ताकत्वान बस्तु है अधर्म का मच्छर उसको मेलेरिया नहीं कर सकता कुछ नहीं होता कैसा कैसा खेल होता है समाज को मैं कव तुम भी ऐसी गहल सा मत कव इमां तमारो अर्दो अर्दो हूं पॉनो भाग तमारो कि अमजे अवगर पग नो पक्रो इतलो बदू एने का पग पगड़ वात उद्दर थे जवानों से कि कोकह नहीं भाग पकड़ एताले हुं तमारे विमान आवड टिकेट् वेदामत का सुत्र पदवात के प्रमान पारावार पदमानी एक कवीता पद्या पदमानी एक की एक चौपाई एक स्लोक पद पकड़ो एकले ना विचार ने पकड़ो हां चरन स्पर्शनों महिमा रहे ये बात लेकिन गैल सा बहुत नेवू टका मखोपूँ जे नेवू टका इतोड़ी कुदारता वाप्रोश पाकि जूठाई लेना जूठाई देना जूठाई भोजन जूठ जबेना धर्म का आचरण नहीं है धर्म आवरण टेवल मन बैठा है अब सबने धर्म का आवरण बनाए आचरण कहां है में और आप सब जागुरुती चाहिए उसका समाधान मिलना चाहिए जागुरुती सपना कि इतना ही बहें कर हो और तुम्हारे अगल बगल में वेद की संहीता आये पड़ी हो मानस का बुटका पड़ा हो महाभारत हो महाभारत के वालमी की रामाएं प्रत्य एक सो आठ उपनीशद संहीताए शरदर्शन सभी गरंथ तुम इतने पंडित हो विद्वान हो चारों और गरंथी गरंथ उसके बीच में आप सोये हैं और आपको सपना आया और आपकी गर्दन कोई काट रहा है तलवार से और ग आत्र उपाए है जागोों जीमी तुलसी कहता है यह तो रंग में भर रहा है कैनुवास तुलसी काचिता जीमी सपने सीर काटए कोई जैसे सपने में कोई सीर काटते बीनु जागे दुख दूरी नहोई वहाँ गीता का स्वध्याई काम नहीं आएगा वहाँ जागना नितान तावश्यक है जागना समाधान जागरन का परियाए है आप मुझे प्रशन पूछो और मैं तुम्हें जवाब दू इससे बहुत काम नहीं बनेगा तुम्हारा समाधान होना जागर भगवान बुद्ध के पास एक आदमी बया उसने कहा मेरे कुछ प्रशन है तथागत मुझे जवाब दो चीर परीचीत हलकी सी मुस्कुराहट से बुद्ध ने स्वागत किया और कहा कि मेरे पास जवाब की व्यवस्था नहीं है भगवन आप और जवाब न दे अंतिन इस्थान तो आप है कि यहां से जवाब ने है मैं जवाब का आदमी नहीं है मैं समाधान का आदमी हूँ सद्गुरु जवाब नहीं देता सद्गुरु जागुरुत करता है मैं समाधान दे सकता हूँ और मेरे पास आने की जरूरति कश्ट के आदमें जवाब तो तुझे गरंत भी दे सकते हैं जवाब तो तुझे कोई तारकिक लोग भी दे सकते हैं जवाब तो तुझे कोई पढ़ा लिखा भी दे सकता है जवाब तो जिसको कोई दिहाती आदमी को कोठा सूज होगी वो भी दे सकता जवाब तो तुझे पंडित दे सकता है मेरे पास समाधान है तो क्या करो तो एक काम कर एक साल मेरे साथ रह एक साल के बाद तो पुछना यही सवाल नोट करके रख मुझे देखता रहा एक साल यह जिग्यासू था समर्पीद था कि मुझे पाना ही है एक साल वो बैठा एक साल के बाद बुद्ध ने याद रखा साल पूरी हुई वही समय साल पहले जब आया था उसी समय बुद्ध ने दावत दी उसको बुलाओ वो आया प्रणाम के बुले वो सवाल पूछ मुस्कर आया कौन से सवाल यह तो आप सवाल बोलते हैं तो याद आया बहुद्ध कि मैंने कोई सवाल पूछे वो भी मुझे पता ही नहीं तेरे पांस बेटने से दाता जागुरती आ गया समाधान आ गया सवाल फर्ष्ट एइड है रास्ते में गिर गये कोई ने पितप पाटपिंडी की और कहा कि बस अब उसको बड़ी होस्पिटल में लेगा एक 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 तत्कालीन सारवार है सद्य सारवार है काईमी हुकेल नहीं है समाधान महत्र का पुराने जो लोग हैं हमारे वो लोग ऐसी गैलचा में डूबे हैं और फिर बच्चों पर असर भी होती है आवी खीर नो खवाए कितना चला था मुझे आलोचना से कोई लेना देना नहीं जिसको जो करना सो कर लेकिन मुझे व्यासपीठ मिली है तो जागरूत करना य hasn खाता हूं क्लिकिवी इसलिए थोड़ा मेरा करतब भी है कि मैएजगाहा हूं आपको जोटी आपकी खाता हूं यह को यदंवी मेरे प्रारमती खाता हुँ आप यह भी तो मेरा प्रार्म्त बहुगा ने बारवट यान रूटलो मलत बावन्नो मलत जोगिदास कुमान ने रूटला खवड़ा होता था लोको हादर के साथ तो मेरे भाए बहन नविद्य के रूप में बस्तु जब पहुच जाती है तो भोगने की इच्छा नहीं होती एक पवित्र भाए तो यह सब आप जो भेजते हैं वाट की व्यवार जो तो इससे मेरी रंगोली और सम्रद्ध हो रही है तो इसे मारी पास है साथ आठ रंगोए तेमारी पास सब्दों केतला जाए बहुच थोड़ा सब्दों मारू काम चाले बहुच थोड़ा में किन आप सब कोई चावल लाते हैं कोई दूद लाते हैं कोई कुछ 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 अजी मारी ये पुरानी आदत नदी गई साहें मार गुजराती माज काओ कि पुरानी कथा हो जारे ने आजे पन गामड तो लोगो मांडवी लई जाए, मांडवी ना डूडवा मुखे पूर्थी, वरहबर, शिरुवात की कथा में, मैं भी छूट देता था, कोई शिंग लाए, कोई बाजरो लाए, कोई कुछ लाए, कोई फड़े लू केलू लावे, इव बद्धू जो तू. तो आज भी मैं कहीं भागवत कथा में जाता हूने, तो जहां तक संभव हो, आम विवेक न चुकू, और कभी-कभी तो इच्छा बहत हो जाती, दुनिया कुछ भी अर्थी, तो उजरे कथा में थी निकलू, ये मेरी आदत है, और ये है तो है, ये मेरी फित्रत है, ये अगर रस्मों रिवाजों से बगावत है, तो है, वो मेरा नहीं लेकिन उससे मुहबत है, तो है, ये अच्छा लगता है, और तुशार बार्गर कथा में कुछ ने कुछ ने वे दियो, पेज देते हैं, तो वापू, कथा मा जे सहज भावतित्तमे, बाशा भागी रथी मा, वीचार ना दीप मुको छो, तो वाचु तो थुनक याद रही जिए, मास्तर नो स्वभा वाजी ग्योर नहीं जाए, जवो इना जईए, एमा भाशा भेट तो क्या है ओगली जाएज़े, मीठी मा, इस में से मैं वो, स्याम माधवा पर चला गया, मीठी मानी भाशा भापू, राष्ट भाशा है गवरव, कथा बाग में उर्दू खुश्बू, शूर शब्दना तल जव, जवता, साथ सामगरी, यगन में आ रही, प्रेम यग, मीठी मानी भाशा भापू, राष्ट भाशा है गवरव, कथा बाग में उर्दु खुश्बु ये खुश्बु ये महक है उर्दु कथा बाग में उर्दु खुश्बु सूर शब्दना तल जव अंग्रेजी पन अहीं मानती व्यास पीठनो लावो बाशा केवल फून बने छे महकी रहता भावो बाशा चोने होई गमे ते राम नाम रहे एक भेद ओगले भाशा केरा एकज छे प्रत्यक एकज सर्ना में पहुंचातू कोई पन मारग जाओ बाशा केवल फून बने छे महकी रहता भावो शब्द देशनो हवा भी देशी शब्द देशनो ना नाव दी उसमेटे हवा आ नुशून नाम चे बसी इच शब्द देशनो हवा विदेशी सुगंधनेशू फेर कि मोगरा का फूल हिंदुस्तान में हो कि अमरिका में मोगरे का हो सुगंधनेशू कितनी कितनी सुक्ष्म बाते पकड़ी जा रहे हैं और फिर आहुती बनती हैं शब्द देशनो हवा विदेशी सुगंधनेशू फेर भरो स्वासमा दरियो एनो वर्सी रही छे महर शब्द बनेशे सुगंध तुलसी जारे मानस गाव भाशा केवल फूल बनेशे महकी रहता भाव हमारे राम जी को सुगंत में काता था कि अधर भाव केशनो इवन आव गावन पुजा आवन गावन ही चाता है बहने पहला दिश्तिकाई नमारा मगज मागज गुषीगी सरस्य यह उत्भाव से नमांजी मारा राम जी ने तमें अमारा राम राम केशव कास्वत बना दिया मांजी को कि संदेश वाग तो है कितनों सरत अपना अपना बाव है शूबैनी सरस्य निवाद मा पहले दिनों गाते थे तो में खुश हुआ नमांज आलिसा के साथ जोग दे रहे कतील शिफाई की एक गज़ा मारे मगाउ उसे को नवे किया राम मा फिट करों भी दोजिया मारे को शाला सिप्रप्रिया नहीं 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 आए प्यास वो दिल की बुजाने कभी आया भी नहीं कि बुजाने कभी आया भी रिचैनल अग्सी भातो नहीं बुजाने कराता रड्सी ठाउने के लिचैनल बुजाने कभी आया है कैसा बाद है कि जिसका कोई साया ही नहीं कैसा बाद है कि जिसका कोई साया भी नहीं प्यास बाद ही दुजाने मरो नहीं कर दो कर दो कि दो कि इस से बड़ी और भला क्या होगी कर दो कि इस से बड़ी और भला क्या होगी एक मुद्ध से हमें से सताया ही ना भी नहीं क्या प्यारा शेर है क्या सबो दिल की बुझाने कभी आया भी रोज आता है दर्य दिल पे वो दस्तक देने आता है दर्य दिल दिल देने दिल पे वो दस्तक देने, आज तक हमने जिसे पास बुलाया भी नहीं आज तक हमने कहा नहीं आओ और बुलाया नहीं, फिर भी वो रोज दस्तक देना म gray कोई सुत्र रोज सुबह में दिमाग को दस्तक बुला दे कोई ने कोई तकोरा मात सुन लिया कैसे खुदा जाने जमाने भरने सुन लिया जाने जान सुन लिया कैसे खुदा जाने जमाने भरने वो अफसाना जो कभी हमने सुनाया भी जो अफसाना हमने कभी किसी को सुनाया नहीं था जो दास्ता कभी कहीं न गई थी कैसे जमाने भरने ये सुन लिया अल्ला जाने मौत प्यारा शेर तुम तो शायर हो कतिल और वो एक आम सा शक्स तुम तो शायर हो और ये तो एक आम आदमी तुम तो शायर हो कतिल और वो एक आम सा शक्स उसने चाहा भी तुझे और कभी जताया उसने चाहा तुझे और भी तुझे और जताया तू तो शायर है लेकिन हो तो विजारा आम शक्ष था उसने तुझे बहुत प्यार किया लेकिन कभी तुम्हें पता नहीं लगा प्यास वो दिल की बुझाने कभी नीज कर दाजी मादरी पुछा आँ नीज कर दाजी मादरी नीज कर दाजी नीज कर दाजी नागरी पुछा आँ बैठे सहा जागी संदो कर पादा बैठे सहा जागी संदो कर दादा तेही दो बन दो तेही दो बन दो बिलो के जागी तेही दो बन तेही दो बन तेही दो बन दो बिलो के जागी प्रेम बिवसे सीता पहिया आई तेही आवसरे सीता पहिया आई गिरिजा पूचन जननी पढ़ाई क्या से वो दिल की बुजाने कभी आया भी नहीं कैसा बादल है जिसका कोई तुम तो शायर कतिल बातिल कतिल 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 जैसे जैपूर वालों की करीब करीब सब गजल मुरादाबादियों की भी थोड़ी कोई शाद हो जिगर हो ख़लंग जाती होई हरक शेर पर दाद देना पड़ता है शेपाई नहीं सफाई सफाई वहाँ वहाँ सफाई जिलकुल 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 बोलो यार कावे से बुत कदे से कभी बज में जाम से कावे से बुत कदे से कभी बज में जाम से आवाज दे रहा हूं तुम्हें हर मकाम आम से आधियां खूब चलेगी तो सवर जाओंगा जफर आधियां खूब चलेगी फिर भी सवर जाओंगा मैं तेरी जुल्फ नहीं हूं के बिखर जाओं कितनी भी अगनी परिक्षा हो सवर जाओंगा मैं तेरी जुल्फ नहीं के बिखर जाओंगा मुझको शूली पर चढ़ाने की जरूरत क्या है क्या है मुझको शूली पर चढ़ाने की जरूरत क्या है क्या हिताओंगा क्यांतौरR जाओंगा क्याओंगा ऐसंपनाओंगा कि तो मुझे को शूरी पर चढ़ाने की जरूरत क्या है मेरे हाथों से कलम छिन लो मर जाओंगा मैं तो शायर हूँ डर्या में समा जाओंगा शूरी पर चढ़ाने तो आधिया गम की चलेगी तो सवर जाओंगा मैं तेरी जुल्फ मुहिं हूँ के बिखर जाओंगा क्या मद के जाओं तो गमनीघ धीर है तो आथ moaring का अधिये बिखर जाओंगा मोन मुझाफिर भूलाने पढ़िया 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 यह विरते के चोटना हुई जो पढ़िया तो सीता सर्ववेदमाई वेदवती के रूप की और रावना क्रिष्ट हुआ और किसी के रूप के प्रति आकर्शीत होने के पीछे तीन परिबाड़ का उमवर्ख करिएगा स्वाध्याय करिएगा अथ्वा तो आपके अनुभव का सत्य हो तो भीतर भीतर उसको हा कहना क्यों जानकी राम के प्रति आकर्शीत हुए क्यों राम जानकी के प्रति आकर्शीत हुए पुष्पवादिका आकर्शन के पीछे तीन कारण होते सोचिएगा मेरे इश्रावक भाई बहन एक आकर्शन एक खिचाव वासना प्रेरीत होता है कोई सुन्दरता कोई मन भावन चीज जब आदमी देखता है तो उसके प्रति आकर्शीत होता है एक कारण उसको मनोवेज्ञानिक कारण कहो अत्वा तो कोई से खुबसूरत शब्द न भी लगाओ केवल जीवन की अनुभूती को तलाश हो वासना प्रेरीत आकर्शन होता कि घृत शब्रम तक क्या बात को नहीं थे खुबस मा चपान उबूली जेए यही जब आगी बशूले तो कि कैम की तरक आजो न भाडवनी बश्मा जाओ तो कैम जी कर फो आट हो पाई चार वागेस जुभूर एं पसु धयान राग जी बश्मा तो गणा आवएं जाए प एसना प्रेरीत आकर्शनों अप आप अपने अनुभाव देखेना मैं कहूं जिसा मानमंट लिला विल तो देखेए उयाख विलाशनों sih हुआ है विहार करो साथ साथ अनुभाव करो मैसुन करो हम सब इसी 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 अनुभव से गुजरे हैं गुजरते रहते हैं हम मानव हैं कमजोर कले वर क्याद भी हैं हम लोग एक आकरशन होता है उपासना प्रेरित जैसे आपको ध्यान में रुची है कि मुझे ध्यान करना है और शिवजी की मूर्ती है उसके पास आप बैठ गए कोई अच्छी मूर्ती कोई अच्छा पेड़ कोई अच्छी नदी देखी और आपको लगा कि मैं यहाँ बैठकर ध्यान करो तो वो आकर्षन आपका उपासना प्रेरी के है समंदर के किनार बैठकर जैसे भगवा स्वामी विवेकाननद छलांग मारकर कृन्या कुमारी के धरिये में खूद कर यह विवेकाननद जैसे जो जो पुजापाट करते होंगे, जो देव मूर्तियों में वानते होते, कुछ, हम, मैं, मेरा अनुभव, आप मेरे हैं, तो मैं अनुभव, मैं मेरा मायन के पास बैठता हूँ, तो ये उपासना प्रेरीत होता है, मुझे आनन दाता है, मैं शिव जी का अभिशेक करूँ, तो ये मेरा उपासना प्रेरीत आकरशन है, कि मैं कब शिव को जल चड़ाओ, कब मेरे शाली ग्राम को में तुलसी चड़ाओ, ये उपासना प्रेरीत खीचाओ है एक वासना प्रेरीत खीचाओ एक उपासना प्रेरीत खीचाओ और तूसरा तीसरा ऐसा भी होता है कि न वासना है न उपासना केवल नियती प्रेरीत एक नियते के कारण कोई किसी के प्रति खीचा जाए न उपासना है, न वासना भी है, कुछ नहीं है, लेकिन नीती खेट लेती है, जैसे दांधारी ने कहा था कृष्ण को, कि तुने ये सब क्यों किया, ये रागद्वेश की सुरुष्टी तुने बनाई, कृष्ण ने कहा, कि आप पर बहुत पीड़ा है, आपने जिला है, इसलिए आज मेरे वचन आप नहीं समझ पाओगे, लेकिन मैं कह सकता हूँ, कि ये मैंने कुछ नहीं कहा, ये नियती का खेट है, ऐसी मा है कार्यकारण मई, ऐसी है सीता, जो उपनीशद में कार्यकारण मई तो मेरे भाई बहन, सीता त्रिलोक मई है, तो वेदवती उपर से आई है, जो शिरद्वज की कणिया है, वाल्वी की, अरावन गुमने निकला है, सुचंद गुमता रहता है, और उसके रूप को देखकर उसको वासना प्रेवित आकर्शम हुआ है, उपासना प्रेवित न और रावन उसके पांच जाकर उसकी तपस्या में विक्षेप करता है, और चलो विक्षेप हो गया, उसने आखे खोली, और रावन उसके साथ थोड़ा अभद्र बोलने लगा, कुछ व्यहवार करने लगा, और वेदवती तपस्वीनी थी, तब की एक शक्ती होती है, आद कुछ बिलग रूप में जाती है, तो शराप देकर विनाश भी कर सकती है, और वेदवती ने एकदम अपने शरीर को योग अगनी में जला दिया, तुने मुझे चुआ है, मैं नहीं जीवी दिरो, मेरी तपस्या विष्णू की दासी बनने के लिए मैं कर रही थी, मैं स्व मैं विष्णू की शरणागत बनने, इसलिए मैं तप कर रही थी, तुमने विक्षेप किया, एक असूर का स्पर्श हुआ, वो जलकर भस्प हो जाती, तेही कारण, आखिरी जो इच्छा थी, विष्णू पत्नी होने, मानस जिसके लिए शब्द उठाते, तेही कारण, कार रावन तो एकदम वो हो गया, वो क्या हो गया, वो तो योग अगनी में खत्म, लेकिन चमतकारिक घटना कहो, या तो जो भी हो, एक कमल के फूल के रूप में वो प्रगट हो गई, वेदवदी, जो आस्मा से उत्री, कमल के फूल के रूप में प्रगट हो गई, और रावन इस कमल के फूल को लेकर लंका है मंदो दरी ने कहा या आप क्या ले आए बोले सब बाते कहीं बोले मुझे ठीक नहीं लग रहा है जोत्सी को बुलाया मरमक्की को बुलाया आया उसने राई दी कि इसको कहीं छोड़ दो तुमारे कुल का नाश करेगी तवकुल कमल विपिन दुखदाई सीता सीत निसासं आया सुनहुनाद सीता विनुदीन है इतन तुमार संभु अजकिन है और कहते हैं कि फिर वो जो कमल फूल है हमारी कथाओं में कोई ऐसा विशिष्ट व्यक्तित्व किसी कारण से फूल में प्रगट होते हैं फूल में रूप लेते हैं कवल से प्रगट होते हैं ऐसे कथानक बहुत में ये कथानक कभीर तक चला साहिब तक चला कि कभीर के उत्पती भी हम एक फूल में उसको मान लेते हैं कि एक फूल के रूप में पड़ता है क्योंकि कवन असंगता का प्रतीग है फिर कहते हैं कि समुद्र में बहाया गया इस फूल को समुद्र छोड़ दिया और यह तैरता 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 योग वश्ष समंदर के तड़ पर से कहीं के घुमता घुमता बिहार की भूमी पर जब किनारे पर आया कोई उसको ले गया बिहार की भूमी पर कोई उसको जनपुर में ले गया कोई वहां ले गया और फिर एक खेत में उसको वो कर दिया अकाल के समय फिर कथा समान आ जाती है फिर जनक ने हल जोता और हल की नौक से भूमी में रेखा की उसी रेखा का नाम सिता है और उसी से जान की प्रगट हुई इसलिए सितोपनिशुद में जो बात आती है कि सिता सर लोक मही कि पाताल में भी है प्रिध्वी पर भी है स्वरगी यह भी है कि सर्व किर्थी मही कि तेन प्रकार्टी होती है राजसी सात्वी की तामसी अब बहुत लोगों की हत्या करोन तो भी आपकी प्रसीदी दुनिया में हो जाती लेकिन यह किर्थी तामसी परशुराम ने इतनी बार मक्षत्री कर दी पृत्वी को कोई आतंकवादी ने इतने लोगों की हत्या कर दी तो फैल तो जाती है उसकी बात और उसके उसके चाहक उसको किर्थी के रूप में गाते हैं हमारे सवराश्ट में अच्छे भ जर्वान भी हुई है किसी कारणवश्च वो विद्रोख राज के सामने कर लेकिन प्रजा को कम पिरित और कई लोग ऐसे भी निकले थे कि जो जिसके दिल में हराम के सिवा लेकिन एना राहडा गवायाज है यह तामसी किर्थी है भाई से भाव से ने खुर्सियों नाकिन से वावाज में खट लाना किन ब। ने बुला होता ने राहडा लेवाता था सुआ है। तामसी किर्थी कर이지 करीदा कि आमने मंदीर बना लिया आपने को आश्रम बना लिया आपने गौौ शला बना लिया आपने भुणनी कथा का आयोजिन कर लिया अच्छा है उसके पीछे प्रतिष्ठा मिलती है, आपने ये किया, इस सब राजसी किर्थी है, ध्यान दे रहा है, लेकिन कोई घंटों तक पुजा बाट करता है, ध्यान में रहता है, आराधना करता है, दावी दू भी ना रहे, कस्तुरी की बास, किर्थी फैल जाती है, लोग के था, छे घंटे पु भजन ही एक ऐसी बस्तु है, जो सात्वीक, राजसी और तामसी किर्थी से मुक्त है, इसलिए ब्रह्मानंद कहते हैं, त्रिगुना, तीत, फिरत, तन, त्यागी, रीत, जगत से, न्यारी, ब्रह्मानंद, संतन की, सौबत, मिलत हैं, प्रगट, त्रिगुना, तीत, फिरत, तन, त्यागी, त्रिगुना, तीत, फिरत, तन, त्यागी, त्रिगुना, तीत, फिरत, तन, त्यागी, त्रिगुना, तीत, फिरत, तन, तन, त्यागी, त्रिगुना, तीत, फिरत, तन, तन, त्यागी, त्रिगुना, त्यागी, त्रिगुना, रूप प्रगत्य मुराई जगत्माई संत्य प्रगत्य प्रगत्य मुराई संत्य प्रगत्य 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 प सर्वधर्ममई सीता है और दर्म भी तलगाजरडी दुरुष्टी में तीन यहां हिंदू, मुस्लिम, सीख, हिसाई वो नहीं तीन दर्मा क्या नाम है उसका एक है स्वधर्मा एक है परधर्मा और एक है परमधर्मा इतीन दर्मा बिल्कुल व्यापक व्यक्या हिंदू, मुस्लिम करने जाओगे तो दिवारे आ जाएगी किसी न किसी रूप में भेदा जाएगा एक स्वधर्म होता है जिसको गीता में कहा कि मर जाना सिरिष्ट है अपने स्वधर्म में एक परधर्म होता है तुम भारती हो विदेश में सालों से रहते हो मुबारत कमाये हो आपके बच्चे बड़ी बड़ी उनिवर्सिटी में पढ़ते हैं कर में कुजराती बोलो कर में हिंदी बोलो तुम्हारे बच्चे तुम्हारे बच्चे नहीं बोल रहें बोले तो एके वो बोले नरेंडर मोडी युएसे के प्रेशिडेंट ने मल्यों कि आपको तकलीब है तुमारा स्वधर्म बनाए रखो तुमारी बाशा हिंदी हो गुजराती जो हो उसी में बोलो तुमारा दोश नहीं आलोचना नहीं क्योंकि तुम पले और माबापने ध्यान नहीं दिया और शिकायत मेरे पांस आती हमारा छोक्राव गुजराती बोलता है इम्में बगेजाशे मुझे तुमारे गरें अंग्रे जी बोल आउता हो तो मैं तुमारे सोक्राव टूशन रख्यों मैं टूशन करता हूं अधे वाविन निवातउ आपना झाला पुझे हो है को स्वधार्म माने अपनी बाषा को पकड रखो अपनी बोली रखो अपना जो धर्म है जो भी मानता हूं राम, कृष्ण, देवी, दुर्गा, इस्लाम हो तो इस्लाम, इसाइब हो तो इसाइब, जिस उसको मानो, क्या फर्क परता है, लेकिन दूसरा धर्म भयावा, अपना धर्म, दूसरे धर्म की उपेक्षा न करो, लेकिन कई लोगों को, मुझे पर्टिकुलर शब्द का यूज उप्योग नहीं कर लेकिन कई लोगों को बस हिंदू, धर्म की बात आती है तो बस निंदा ही करनी है, निंदा ही, दिगाड़ा क्या है तुम्हारा, गंगा निंधू है, यमना निंदू है, तुम्हारे मुलक म आती तो त्म उस पर डैम बना कर फसल पका दे लेकिन तुम्हारे पांस नहीं है तो तुम उसकी निंदा करो कि राम कैसा आती बाती एक्या तो निंदा कितना रुग्ण चीत आप विमार चीत है अपने धर्म को मैं यह नहीं के खोटी मान्यताओं को पकड़ो अमारे धर्म भी कई कम जोरिया है उसको हटाओं अलंग मां शीप ब्रेकिंग दंग दो जे इविसर्जन छे संहार चाले पड़ ये संहार नवु उत्पादन करवा माटे नों संहार जे कि वह शीप तोड़ी जाती है लेकिन वहां कुछ उद्भव होता है कि हटाओं कच्रे को और मुझे आनंद भी भाषा का तु तुम्हारा थोड़ा प्रोब्लेम है लेकिन मुझे आप नवरात्री उत्सव जहां भी है हमारे देश के लोग नवरात्री मनाते हैं यह अच्छा लगता है अच्यार राम कृष्णा शीव जिसको भी इसलाम का अपना स्वधर्म वो निवाय को हारू एक गुजराती वाक्य के छे से वटलयगा वगर वाल करो, आज ओशीक को एनुना मारी दृष्टिये सादू, वटलयगा वगर वाल करो, वाल लज करो, वटलयगा वगर, दुसरा है परधर्व धर्म का एक अर्थ होता है स्वभाव दूसरे का जैसा मेरा स्वभाव नहीं है उसी में मत जाना ये उनका स्वभाव है ये तुमारा स्वभाव एक धरोड़ी होईन है ये मोटो वडलो होईन है एनी नीचे लेयर करती होई हवामा नर्तन, यह यह नहीं सोचती कि इतना अक्षे वाटर में छोटी अपने स्वभाव में जी हो, हम छोटे ही सही, हम बुरे ही सही, जो है है, पर धर्मा में नहीं, अनुकरन न करो, गांधी जी को भी कुछ समय इच्छा हो गई थी कि मैं इसाय हो जाओं, खुद ने नौध की है, कि उसकी एक्षान, लेकिन राच्चंद्र ने बचा लिया, श्रीमद ने, कृपालू ने, उसके साथ उसका सत्संग चल रहा था, कहीं, कहीं, कहीं रूप में, चित डावाडोल होता था, और उसके परिवार के एक सदस्य ने तुम, इसलाम धर्म के प्रतिगति कर ही ली, और गांधी उसी ठोस मकमता पर आए, कि मैं हिंदु हूँ, इस कहने में मुझे कोई रंज नहीं है, लेकिन उसका हिंदुत्व आकाश की तरह विशार, समंदर की तरह गहरा, गव परिशंकर की तरह उंचा, जो अल्रेडी है, हमने स्चोटा कर दिया, तो स्वाधर्म, परधर्म और आखीरी है परमधर्मा, परमधर्म, शुरुति बीधित, आहिंसा, परबीना, परनिंदास अगन, करीजा, सीता है, तीनो धर्म मई, त्री धर्म मई, सीता है, सर्वाधार कार्य कारण मई, सीता है, भूमी की बेटी के रूप में सर्वाधार तो पृत्वी है, हम सब को दारण किये हुए है, और उसकी बेटी के कारण, भुमी जा के कारण, धरनी सुता के कारण, हमसव की धारक है सीता, और कार्यकारण रूपा, कार्यकारण बड़ा विश्व का बड़ा सिद्धान थे, कार्यकारण, यद्यपी ब्रह्मत तत्व को कार्यकारण लागू नहीं होता, फिर भी लीला क्ष सिता है कार्यकारण रूपा महालक्ष्मीर देवस्य तिन रूप महालक्ष्मी महाकाली महासरस्वती यह सिता है दिव्यों के तीन महान रूप दुर्गाद सिता वह है बिन्ना बिन्न रूपा कहियत बिन्नन बिन इस सिता का रूप देखने में बिन अनुभव में अभिन्ना इस सिता का आउपनी शदी रूप है चेतना चेतनात्मिका चेतन और अचेतन जड़ चेतन मई इसलिए तुलसिन का दुनिया जड़ चेतन मई है लेकिन वो सिता राम मई मैं है इसलिए मैं करम उप्रणाम जोरी जोगपा सी राम मई सबके जड़ चेतन मई चेतना का नाम सीता है विभाग भेड वेदास्चक हरी रूपा जिसकी जैसी चाकरी जिसका जैसी पात्रता ऐसे इसे विभाग में में पालती है चोटे बच्चे को दूद पिलाती है थोड़ा बड़ा हो गया तो अपने हाथ से कवल खिलाती है इससे बड़ा हुआ तो जबरतस्ती कहती है कि एक कटो रादू दोर पी ले सबकी पात्रता देकर विभाग करके ये जगनमाता सीता पूरी सुरुष्टी का पालन करती है इसनी उसका एरूप भी बताया सीता कत्व में असूर, राक्षस, भूत, परेट, पिशाच, भूत, शरीर, रूपा उसके शरीर में सब है राक्षस भी उनकी संथा, असूर भी उनकी संथा, भूत, प्रेट भी उनकी सब सुरुष्टी उनीकी है ये जगनमाता है, उसी रूपा वो है शरीरूपा है पोतेंद्रियमानहा पगवान क्रिष्णे ने इंद्रियों में मन को अपनी विभूती कहा है और सिताराम, राधाकरिष्ण अभिन्य है, वो ही थत्व है, ब्रह्मा नत्त्व है, ब्रह्मा नत्त्ति का ब्रह्म ब्रह्मा नत्ति कै कहत का है? जैनि को प्राम मुपदेश करो, तारा बापा न больше अमने चतु करें, तो अमेरे का जी शूका है, बैसी नहीं क्योंे जाने है इसएन कह रह से पर्हम मुपदेश करें, भिन भ्हा रही किरो एक टेर में ब्रह्मु पुदेश्ट सिता राम ब्रह्म है यन्माया वश्वर्ति विश्व बखिलं ब्रह्मादिदेवा सुरा तुलसी लेकिन सीटा नारी रूपा ब्रह्म राम पुरुष रूपा ब्रह्म कहियत भिन्न नभिन्न तुलसी कितना सुन्दर कहते गिरा अर्थ गिरा मानी वानी अर्थ मानी वानी स्त्री अर्थ पुरुष सिता राम की बंदना करते हैं, तो पहले वाणी रूपी सिता, अर्थ रूपी पुरुष, लेकिन भजो खोटून लाग, कितना संतुल अंतिया, जल पुरुष, जल पंच तत्व का एक तत्व है, जड है, पुरुष बड़े भग जड जड जोई है, यदिपी मानस मा लेकियो कुरुष जड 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 जोगे, बोराजी दिया, कितलो खार रशे, मैं तो आणुम कर रहा हूं, लेकिन नारी सहज जड जड़ अवाद जड जड़तु है, यवूपण लग जड़तू है, कहने का मतलब बाप, जल तत्व जड है, समुद्र ने कहा, तेनके नाथ सहज जड़ करनी समुद्र जब इनर रूप है समुद्र नर रूप है वरून नर रूप है जल वरून का रूप है समुद्र का रूप है वो देवता है इसलिए नर है और लहर तरंग वो नारी क्या एक और नारी प्रथम पुरुष बाद में दूसरी और पुरु नारी महां, श्त्री महां, पुरुष निम्न, पुरुष महां, नारी, नहीं, नहीं, दौनों को संत्य लंकिया, बंदव सीताराम पद, जीनही परम, प्रियक्षिन, तो सीताराम में इस सब, तो ब्रह्म के चार लक्षन है बाग, तो मेरे बारी आखिर में बोलने के ती एक दो वक्ति बोले फिर माप उसको बोलना तो में बराबर बैट था वह रख ता बोले उसको भी सुनता लिकिन वो जो एक दम जाप करते थे मैंने कई बार ही बनी अःग्ण काइं दीकाओ वह ऐसा ही बोलते थे तो हुँ ब्रह्मचा एउ ब्रह्मचा इंदुंध मने सम्ड़ा और युँ कोई नी खानगी बाद सांबल भी बरू शील नू लक्षन न थी पड़ आपड़े दो महानसो जी नहीं क्यारे करक्चुकी जोए इटले मारू लेक्चर मा ध्यान न रही और अई अई अध्यान च्वेटु आने अपी इन चोटी गएली उसने मेरी वाद दो तिन बार देखा उना वक्ता बुलता देने हमने में जोटी पर कान है याँ कान ने पर दो नहीं मा पुरुष समझ गए मेरा बड़ इस नहीं रहे तो करें बापू मैं यही जाब करता हूं कि वो पोतर ब्रह्मुष ऐसे बोलते बोलते ब्रह्मा कार हो जाओ अच्छा अच्छा है जैसे शंकराचार यह कहते है शीवो हम ए कोई विनोध में में पेश कर रहा हूं लिकिन प्रह्मास्मी तो ब्रह्म क्या है चार लक्षान है तो आपके पास कोई ब्रह्म की कताईस्करइबात अच्छा है ने तो इतने में समझ लेगा हमारे यह बहुत बड़ा शुत्र आया व्यासका एक सुत्र ग्रंधाया जिसको कहते ब्रह्म सुत्र और उसका पहला ही सुत्र है अथा तो ब्रह्म जिग्यासा पहला शुत्र ओपनिंग बाग क्या है प्रम्म कि जिग्या सा की तो ब्रम्म है क्या भरम भरम उपनिशत्का रुशी उसका जवाब देता है सत्यम ज्ञानम अनंतं आनंदं एतद चतु एतद वस्तु चतुष्टयम भरम्मलक्षनम उपनिशत्का रुषिए काई विदांथियों सुनो प्रान याद हुआ है जादा चारी लक्षान सत्यम ज्ञानम अनंतम आनंदम एतच चतुष्टयम ब्रह्म लक्षणम ब्रह्म के चार लक्षण सत्य ब्रह्म का लक्षण जिनान ब्रह्म का लक्षण अनंतता ब्रह्म का लक्षण और तीनों का मेल आनंदम आनंदम एतच चतुष्टयम ब्रह्म लक्षणम उपनी सत्य पुराना याद आ रहा है लेकिन उसको मैं तीन रूप में देखता हूं ब्रह्म मानी सत्यम ग्नानम यह उपनिशत में ब्रह्म की व्याख्या करते हैं सत्यम फिर ग्नानम ग्नानम का मेरा बिलकुल स्पष्ट का अर्थ है ग्नानम का अर्थ है प्रेम ग्ञान क्या मुझे कोई पुझे ग्ञान क्या में कहूँ प्रेम सोहन राम प्रेम बिनु लाख हमारे पास ग्ञान हो प्रेम नहो तो ग्ञान है ही ग्ञान का स्पष्ट अर्थ में करता हूँ प्रेम और मुझे कबीर मदद करता है कि डाई आखर प्रेम का पढ़े सो पंड निए पोथी पढ़ पढ़ जगमुआ ये पढ़ लेना ज्ञान नहीं है प्रेम होना ज्ञान है तो ज्ञान का आपको कठिन लगेगा जो विद्वान लोग होंगे उसको भी कठिन पढ़ेगा कि ज्ञान का अर्थ प्रेम है मेरे लि प्रेमी होगा ही ज्ञानमानी प्रेम। उपनिशत के सुत्रों को इसी रूप में मैं अनुभोग करता हूं। सत्यम तो सत्य है गिनानम प्रेम अनंतम। करूना अनंत है। काम चलाओ करूना नहीं होती। वातकी जटली करूना नहो करूना सिंधु। करूना को जब भी रखा गया तो मानस में करूना सिंधु खरारी। बुद्ध पुरुष को रखा गया तो कहा कृपा सिंधु नर रूप हरी। करूना करूना अनंत करूना है। इसलिए सत्य प्रेम करुणा ये तीनों का मेल ही आनंदम उसी का समुच्य इनिका सरवावो तुमका नाम है आनंदम पुरानी पुर्णी पुद्धति ये विदांकी आमद बनावे सत्यम ज्यानम अनंतम आनंदम एतत्य चतुष्टयम ब्रह्मलक्षणम उसको ब्रह्म कहते हैं यानंत उसको ये कहते हैं यह वो अनंतकार्द करूना न करें ये तो आपनों और चे आत्वग और तकरू जो आपकी अनुभूती में हो वही अर्थ करना और आप कबूल हो सकेंगे यदि आप गृंतियां छोड़कर क्या ग्नानकार्थ प्रह्म नहीं हो सकता प्रह्म करना ही ग्यान दंगासति कहां शास्त्र भड़ी प्रम में प्रह्म था आज उसके एक एक पद्पर विदान की लोग जर्चा करना है ग्यान का पर्याई है प्रह्म अथवत मैं यू कहूं प्रेम का अर्थ है ग्नान प्रेम का भाशांतर है ग्यान प्रेम की व्याख्या है ग्यान जाने बिनुन हो ही परतीती बिनुपरतीती हो ही नहीं तुनसी कहते हैं प्रेम नहों तो ज्ञान बिल्कुल कोई काम का नहीं क्योंकि कर्ण धार बिनु जिमी जल जानू बड़ा शीप हो लेकिन कर्ण धार नहों तो जहांज का कोई अर्थ नहीं है एसा तुनसी कहा सो तो ब्रह्म का लक्षन सुत्य ब्रह्म का लक्षन क्या हुआ सत्य कृम करून स्वज्मा वह हमारे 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 स्वान गडना कांज discsh mol जाइन आचारी अविया रित श्मतै स्वज्मा कह जाई बfalब कैièmeेड़ा जांड जाइन स्माई स्वज्मा उस बड़े हूआ महार अनुपवर में है शामले आया गांजी स्वामी राद तरब के तरे महापुरुस ही त्यार रखते तो उसने एक बार का लिए पाफू एक बार आहो तो मैं गया शन्न ने आपन तो हांबल और न यह एवा ने गया याद, तो इसकी जो शैली थी, अपनी अपनी शैली होनी जै, और बिल्कुल उसका पूरा जो उसका जो उपदेश था, यह बहुत शौट में अब तिन-चार वाक्य में पूरे जीवन का सार आप लिख सकते, इतना, मैं जो कामजी स्वामी बापा को समझा हूँ, ब्रह्मनु शुँ अर्थतयो पानाचन, तो के बापजी आपे तमें जे किदू यू समझो, तू धूल समझो पानाचन, ले आले, तो कोई ने पूछूद नहीं बाकी है, यह तो पूछा इतनी तर आप ने के धूल मुरारी बापू, तमने कोई हम के ने के धूल, तो तमने के धूछू देफू, अयमाती हमे थ्याजी है, अतारा मती जमे अम नम दबाई-दबाई, पीसाई पीसाे धूल गिया, अमे धूछा था, कोई ब्रह्म की बात आपके सामने करें तो समझना चार बात होनी चाहिए उसमें सत्य हो उसमें ज्ञान हो वो बात अनंत हो अशास्वत्न हो और उसका मिलन आनंद में परिंत हो उसी को कहते सच्चिदानंद ब्रह्मा बागवत कार उसी को सच्चिदानंद रूप ऐसे ब्रह्म का स्मरण तीन काम करता है बागवत में उसका भक्तिर परेशान भवो शुकदेव जी कहते बक्तिर परेशान भवो तीन उपाए तुम आप लोग आई एक साथ तीन क्रिया भागवत क्या प्रसक करन करता है तीन बस तू एक साथ होती है हम कभी सोचते हैं नहीं रिशीयों ने सोचा हम भोजन करते हैं तो एक घटना तीन एक काल भागवत का सब्दे तीन बस तू एक काल में हो जाती है एक का उसी है, बोजन करो, एक बटकू भरो, एक पहलू काम थाईचे, क्षुधानिवृत्ति, दिरह थे, एक बटके, कॉल ये, कॉल ये, भूखोची थो, क्षुधानिवृत्ति, तत्क्षन भीजी, तुरुपति, ओड का रहा, और दूसरी, और तीसरी बस्तु, शरीर में का संचार, तागर तीन वस्तू वैसे ब्रह्म का चिनतन करने से, एक साथ तीन, तीन वस्तू होने सकते हैं, है, स्मरन किया ही, एक काण योली दो, भक्ति, दिजो काण又 ली दो, विरक्ति, तुरुऑं कैल योली दो, मुक्ति, ब्रह्म्मलक्षनम, और धाउज सरल करीन का क्योंकि उन सरालत समझी जगो इससे ज्यादा नहीं समझ पाता है जान की नारी रूप में ब्रह्म है लीलाक्षित्र में रामपुरुष रूप में ब्रह्म है है दौनों एक है तत्वत एक इसलिए सीता के लिए सीतोपनी शुद्प जो कुछ सुत्र आया उसको जो कुछ समझ में आया आपकी सेवा में मैंने प्रस्तुत किया यह मान सीता के दे बारे में हमारा संवच चल रहा है एदिया ठामपनाई गिरीजा भूज़ जननी बठाथा देई दो गिरीजा भूज़ जननी बढ़ा देई दो गिरीजा भूज़ जननी बढ़ा देई दो श्रीकार प्रश्माई गिरीजा भूज़ जननी बठाथा देई दो संसार माव करें लेकिन कठीन से कठीन सूत्र को गुजरातियों ने जितला सरल करें जितला कोई है नहीं हजी तमें कहता हो तो कोई के गुजरात करता है काठिया वाड़े जितला सरल कोई अथवा तो दूसरे प्रांत के महा पुरुष पुरी दुनिया में वो भी इतने जटील क्लिष्ट ग्यान के धारन करने वाड़े वो भी गुजरात में आने के बाद उसको सरल करना शीख दो डूंग्रे बापा महराष्ट की चेतना एक मात्तम चेतना पुजपाज डूंग्रे लेकिन जितना गुजराती में और गुजरात में उसने जितना सरल अपना कारियक शेत्र वुज़ा भागवत के गहन से गहन सिध्धान्त को सरल का से पेश कर गें मा के दूद की तरह सवराष्ट की हुजरात में अनासक्ति योग गीता की इतनी व्यक्षे गांधी की व्यक्षा पढ़ो है सवराष्ट का सपूत भुमी के टुकड़े में कुचया अचैल सबीलो लांबो डगलो मुछ वांकडी शिरेपा घडी राती बोल बोल तो तोड़ी तोड़ी छेल सबीलो गुजरात भाई छेल सबीलो गुजरात भाई छेल सबीलो गुजरात लांबो डगलो मुच्छ मांकड़ी माथा पर पागड़ी बोल बोले तोले तोले तन जोटू बन मन मोटू खमेहिरवन्ती जाती रची बड़े लाग तो बोलो बालो पड़े चल चले अम तो बोला तो नोई काट वाईजे के तारी वांकी रे बागले डिनों तुम रे मने गम तुम रे तो कव्चों रे पातलिया तने समती तारी वांकी रे पागले डिनों तोम तो बोले तो बोले तरने तरनों मिलो याद आवे यार तारी आख्मा व्यानि भाई पूरोई इता साथ झां पूरोई दिया नारी नारी आख्मा व्यानि यो खोर्दें थारी तारी आख्मे आख्मा व्यानि तारा है। जोलनो पंधाने तारी गुर्वती नूनम नौपादे नेकलो तारी रूपनी नौनम नौपादे नेकलो जो वादा किया निकारा ते वादा उसी उसी राग में चल जाओ रूके जमाना चाहे रोके खुदा ही तुमको जो वादा किया हो जिवाना प्रेदा जाहूंगा में तुझे साजी सभी है फिर भी कभी अग नाम को तेरे आजी ने कर तेरे आजी ने ने आजी नाम को लोगें लोगें । नहीं हुआ काना नहीं हुआ यह लोगें चम्चम्पाजी नाराइन बापू नजरने बंदरादी ने तमने जो राजे तो ये को ला मजाई ने यादा रूप नाराइन ताजा रूपनी पूनं नौपादर एक घाने कटका त्रण अरद्वार गोश्वामी नहीं तर एक घाने बेक टका यम बुलें एक घाने बेक टका पड़ गुजराती बेक टका माशन तोष्ण ये तो एक घाने कटका त्रण एक घाने कटका त्रण ये समझ वोई तो गुजराती बन नरेंडर मोडी आयो तो तुमारी मुश्केली जाए क्योंकि गुजराती तुम ने न थी बोली शकता तो तुमारी मुश्केली तुमारा माबापनी भूल जाए तुमारा गर्मा गुजराती बोलो वुबगडी जाए पाटो ने पाटों ने पागि तमें बोलो आंगरेजी गुजराती बोलो ये मन तो गम है नंबभू कर भू आँश्वक्रोश के तो ने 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 रंटर मोडी ने आवे मुश्केल जे ये तो वक्यल ख्वाल ऐनगरेजी जाए ये यु़ो ग्हार बैसे क्या हो जै हैना अर्फ हुडआि घ्रगी ने टीनाती यालै यान अंग्रेजी ती जालेग्ट स्व धर्म मापनी बुली पकडु आरा तो में गुजराति जीत्फ बुदा बुली जाशो दोराक। करता हीं आर कंवह इंतोरेक्स अवह किसा नॉनीज सटेटाख्रोग्रम बना बालक। 1 दंभाल में हुआ है अप्टोड़ वन्ती नहीं पाद दीवात दीश कादवाद सवराष्ट्र ना हाथ कितला लांबा हशे तमें कल्पना करो सवराष्ट्र की भाषा ना हाथ कितला लांबा के महाराष्ट मां जनमेला शीवा जीनू आलेंडू काठिया वडमाती जूलाईू में घानी है हाथ गुजरातियों ना लांबा है राजबानों बाव जे अमारों राजबान पारणे पोविन सांभलिती शीवे राम लक्ष्मन्नी वातरे जिवे राम लक्ष्मन्नी माता जीने मूख जेडी उडिये निदूगती शीवा जीन निंदरू लक्ष्मन्नी मैं अंग्रेजी बहुत झालती तै कि मुख जेडी शीवे जीवेंगा है अन्हें हर्लाइन अपड़ादें भापा शुमन भाइ डॉक्टर सा के पीघाजी अंगरी उसके का उरानी इंगलीश उसके इमने यह अलज को आंगलीश मुली यह इंगलीश ने अटलूज जा गरें ग्लास ग्रें ग्लास ग्लीव ने उल्यूँ ऊशे ग्रीन ग्लास, लीला रंग मालाल रंग, संध्या पुजा ली प्यूने कूप्यू मारी रंग अनयम अपगली नो पाड़नार दे जो मारी रंग दे बांजियाने नादी मारी बावू दों दोयो ने दफोयो में मारो हाड अनयमारा खोड़ा नो खुंद नादी कमे दे जोरे एर नादी बांजियाने मारी बावू दोयो ने बावू मारो दायो ने पाटले बैसी नादी आप दाव दायो अन्यम करें पन पाटलो गयो खसी ने बावू पाटलो खसी जाएने पाटलो दामा बावू पडियो है नक्की करो नक्की करो पातलो गयो खसी ने इमारो बाबो पड़ो हसी उलुलुलुलुलुलुलु आवी ते कहीं कथा हुआ कि इसलिए श्री रादे, जै रादे, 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 श्री रादे रादे, रादे, श्री रादे, स्री रादे जै रादे, जै रादे, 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 स्री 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 रादे, स् अगवान कृष्ण को शयन का समय हुआ था केसर और हल्दी के मिश्री गरम दूद लेकर दुरियोधन की क्लड़की कृष्ण की पुत्रवदू अपने ससूर को वयो वृद्यकृष्ण पगनों तकियों पगपासे मुखियोचे शिरहान राखी दिधासे आम पग लामा करवा माएं कृष्ण ने हवे वार लागेज़ दिरे दिरे मरिया दालाई अन्य लक्ष्मन आयना पगने तकिया दिया बिठाया और दूध का प्याला दिया बापुजी ने तो यहनों सब्द बापिरोशे ने अमाटे तो यहनों बाप थे न भगवान दुनिया को और मेरे निवेदान एक निवेदान और करना चाहता हूं इसलिए बोमी का तो लक्ष्मना दुरियोधन की कन्या महभारतनी जीव व्यास चे महभारतनी आंक संजय चे महभारतना कान करन चे महभारतनों हात अर्जून चे महभारतनों भविश सहरेव चे महाभारतनू संदरिय नकूल जय कि महाभारतनू शार्य दीम सयम जय कि महाभारतनो प्राण युदिश़्ील चे महाभारत नी आबेरू देहर दिरवपधि चे आने महाभारतनो आत्मा कृष्णत है आखों कथा कलेवर है उसके पर्टिकुलार इंद्रियां कौन है महाभारत की आत्मा योगेश्वर कृष्ण है नभूतो नभविश्चित लेकिन देख देखा काम करता है लक्षमना के हाथ से इनों बाप मारी दृष्ट ये बोड़ो जे अच्छोकरान बहुत भोड़िवों से शकुनी चंडाल चोकड़ी है तमने कंपनी बगाड़े जे बगडेलो नतीकों सौबत कंपनी पिचारन जैम चड़ा हो है मचड़ी है मेरी व्यक्तिक दृष्टिया थे सब निवेदन मेरी जुम्मेवारी के साथ महभारत के आख संजय है जीव व्यास है संजय जोयू और देखा नेत्र है संजय जुमा है व्यास हाथ है अरजुन बविश्य है महभारत सहदे संदर्य है नकू असमीता गवराव आवरू द्रवपदी लेकिन आत्मा है क्रिश्ण भोलपण है दुरियोधन कपट है शकुनी कितना वर्गी करना करना लक्ष्मना क्रिश्ण को कहते लिए पिताजी दूठ की और लक्ष्मना के हाथ से कि दूठ का प्याला लेने में क्रिश्ण के हाथ में कमपन है लक्ष्मना में हाथ पकम है दूठ पिला रहे है क्या क्या बहले रिश्यों ने अपने भावान उकल काल्पनिक चित्रंग की किया मुझे मंजूर है हरेक बस्तु तक्ष नभी हो लेकिन जीवन का सत्य बन सकती है और दूठ तो पी लिया लक्ष्मना ने भगवान की खुद की बितंबरी से उनके वोट पूछे और एक प्रश्न पूचा पिता जी आँ बेटा अब तुम भी विश्राम में ठीक हो बेटा लेकिन कल आप शिकायत कर रहे थे कि मुझे निंद नहीं आई थी करनो मोभी नस हुए ने त्यारे आश्रित में कहें चैन नहीं जिसको तुलसिदात जी एक शब्द प्रणत कुटंब पाल रगुराई कभी गर का मोभी घर नोवडी लेब कहें कि आज मन बराबट न थी आज मर खाऊ न थी ते दिवसे आखो गर भुख्यों रहे थे कि संबंधों का ताना वाना पारती होगा तो आप कह रहे थे तो पिता जी ऐसा करें कि आपका सिरहना इस तरह रखो और आप शिरी दर रखें क्योंकि हमारे यहां दिशा बदलने से भी निंद आ जाए ऐसी एक लवकिक तो धारणा भी है दिशा तो अब उत्तर दिशा की और रख दूए अब थोड़ा सोज आए ब्रिद्ध अनुभवी आँख डब डबा गई बोले नहीं बेटा उस तरफ सिरहाना मत रखो इधर सोवू तो निंद नहीं आती उधर रखो तो सपने आते हैं सपना और आपको तो कौन सा सपना आता है तो कहते हैं इधर सी रखो तो मुझे वरजवासियों का सपना आता है कभी जसोदा कभी नंद कभी राधा सपने में आती है और फिर ये सपने बहुत सता दे है बेटा इसलिए तो मैंने तुझे मंत्र दिया था कि मैं जिस नाम का जब करता हूं वो है राधाना इगटना वहाँ है श्री राधे जे राधे राधे दञाधर है दाधे शीराभे ए आठे वायू तो सब दिशा में जाता है वायू सरवत्र गोमहान वायू तो हर दिशा में जा सकता है लेकिन कृष्ण ब्रज छोड़ कर निकल गए तब वायू द्वारिका की और जाना बंद कर देता ब्रज का पवन द्वारिका नहीं जाता है कभी पूछा वायू को कि क्यों नहीं जाता है कि हम द्वारिका जाए और वहीं से लोटे तो व्रजवासी खबर पूछते है कि द्वारिका दिश कैसे है और उसकी खबर हम नहीं दे पाते है और उसकी समुर्ती कराते ही व्रज रो पढ़ता है वायू ने द्वारिका की और बहना बंद कर दिया यम्ना ने अपने वेहन मोड दिया था कि द्वारीका की पस्चिम दिशा में नहीं बेहना हूँ कृष्ण के जाने के बाद और रज के पक्षी कभी द्वारीका की और उडान नहीं भरते थे उसने प्रजवासियों को ही मना किया था ऐसा नहीं हम कोई नहीं जाएंगे क्योंकि उसने कहा था मैं आऊंगा हमने प्रेम किया है वो आएंगे इसकी चाह नहीं थी तो हम नहीं जाएंगे प्रकृति के तत्व द्वारिका की और नहीं जाते ये प्रेम है ना कृष्टना ब्रज की और सिरहाना रखते थे न ब्रजबासी द्वारिका की और अपना सिरहाना रखते थे क्योंकि दौनों और मैथिली कहता है दौनों और प्रेम पलता है श्री रादे जै जै रादे श्री रादे जै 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 रादे श्री रादे जै जै रादे श्री रादे जै जै रादे श्री रादे जै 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 रादे श्री रादे जै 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 नी रादे, जै रादे, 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 श्री रादे, श्री कृष्न रादावर गो कुलेशत, गुपाल, गुवर्धन, नाथ, विष्णो, जिहुए, पिबस्वा, मृतमेत, देव, गुविंद, दाम, दर्मा, तो वाप, जो समय है, थोड़ा आगे बढ़ों, अब जिस तरह ते गोवन दादा मुझे बताते थे, वो शैली बताओ, तेही अवसर सीता था हूँ, क्यों आई गौरी पूजा के लिए आए, किष्णे भेजी, मास सुने नातर, माताओं का कर्तव है माताओं का कर्तव है कि अपनी बेटी को पारवति पूजा के लिए भेज आए, क्या आये तुए गिरिजा प्रिजा जनन पठाए और अकेली नहीं भेजे संग सखी सब सुभग सयाद साथ में कई सखियां है कि राजकुमारी है सिता जनक तन्या है बहुँ बीरद मोटू छै तो संग संग कई सखिया यह जपी कहते हैं अश्ट सखियां यहां गिंती नहीं लिखिया है संग सखी सब सब का अर्थ है कई है लेकिन कैसे हैं इस सखिया कैसी है सुभग सयाद सुभग का अर्फ़ सुन्दर सबस्त्रियां सुन्दर है संदर था बहुत जरूरी है वे संदर था कि नि μεंदा मत करने कोट करें अंदर थी कोई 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 न कहाक था तो इन्य है संदर था विद्या नकामी नमाया से बरना जिन हुए तैं पाधवताय कहते हैं तुम्हारी वाणी गुणगान माही। निंदा मानने गुण कफन है। तुम्हारा कान शुभवार्दा सुने और तुम्हारी जीवा, तुम्हारी नेतर सुपरियत नाव- सुदरता को अदर ड़ तें सुभग सुभग'T आरते हैं यहां तन और मन के संदरिय की बाद दादा आते ह Wikipedia संग सखी सभसुंदर सब संदर है साथ साथ ने सुदर लोगों का सथ współ केवल केवल शारिरिक संदरिय की बात ही नहीं सयानी सयानी बहुदिक संदरिय की बात समझदार सकियां कोई बेटी पूजा करने जाए उनके साथ रूप वाली लड़कियां जाए ठीक लेकिन समझदार नहोतो समझदारी बहुदिक संदरिय है सुभगता ये शारिरिक संदरि है तनू साउंदर यह और हमारे यहां फिलम में पंक्ति आई कल्याण जी भाई ने कंपोज कि कि अब तुमने याद आवे तुम क्या जाओ तन भी सुंदर मन भी सुंदर किसी और को शायद कहुँ हूई मुझे तेरी बहुत जरूरत है पहले भी आवद में देड़ा तुम क्याद आप और रहे तुम्हन फिलम के तुम्हन जढ़ बहुत तुम्हन ज़सा जून पहले ओ तुम्हरत है। कि साबू सुन्दर शरीर से नहते थे, चंदन शरीर से साबू नहया करते थे, अब हमारे शरीर को सेंडल वाड़े साबू से नहलाना पड़ता है, बजल गया अर्शा, पतंजली का भी सेंडल का साबू नहता है, सुभगकार थे सुन्दर, वियाद आते हैं दादा कर्शंदास मानें का, साब, मैं करीब आपको चालिस साल पहले की बात कह रहा हूँ, पारला के अमरुत बाग में कथा थे, कर्शंदास माने के दादा कथा का उदगाट नहीं करें। और उसने जो सुभग का आते हैं, विद्वान आते हैं। सुभग का आते हैं, सुभग का आते हैं। सुन्दर्दा की जो परिभाषा वो विद्वान पुरुष करने लगे। सुभक कारता है सुन्दर था और सयाना मेरे भाई बेहन बेटिया सुन्दर सक्षियों के साथ रहना और केवल शरीर सुन्दर हो ऐसे नहीं मन का सुन्दर यभी हो ऐसे के साथ रहना कुछ लोगों का संग हमारे जिवन में बहुत परिवर्तन कर देता है जगाए मधाए इतने पापात्मा चैतन्य महापुरुष का संग हुआ साथू बिंदे अंगुल इमाम सयाने बुद्ध का संग हुआ बुद्धम शरणम गच्छा में एक अजबूत संग के महिवाँ है सयानी सक्या है संदर सक्या है गिरिजा पुजाने के पुजा के लिए मा सुनईना में बेजी हैं और कल भी में सपर्श कर रहाता है प्रसंग को पातम शाम को बेख कि जब हमारे यहां मैंनो दिकरी हो जारे मंदीर मा पुजा कर वा जायनी चर गाती गाती जायनी गावानू गाताओं में पड़ पासी वानी मधूर होई जी तुलसी ने कितना थ्यान पर कि गीत गाने वाले मधूर सूर वाले होनी हाँ फाडी नाखेवा फाट फाट राग एके सूर्मा नो होई फाट लोवाड़ो पचाडता होई वारा संग सखी यह सब दादा के आते विस्तार करते संग सखी सब सुभग सयाने गाव ही गीत पूजा के हजीबी गाव में बेटिया थाल उपर उना सितार उना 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 गाव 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 में लोवाड़ो नो फूर्य होई ओरे सब्किया आलो जाविये शीवने दर्षण आलो जाइरे शिवनार्शने मारे को नामो सीरचे इनार्शने मारे को नामो सीरचे जालावी मारा गुरुजी नामंदीर बनता बनार गुरु नी समाधी बनता है आड़े गाड़े हितु लागी है होगाड़े उपती है मदीर में जाते हैं शंसार लेकर जाते हैं संसार की मांग करते हैं, संसार लेकर वापिछूक हैं। तीन ही काम, संसार लेकर जाना, संसार की बाते करना, intimate लोट जा, गीट गाते गाती जाना, और ये बैनों Ce लिए पूर शो तो काहिए। सोक रावनेतो, उकावनेतो। इतो कहें वाहड़ा हो दिकरियों की जिम्मेवारे दिकरिया आए गाती थे जया पार्वती का वरत करती थे लेकिन तुलसी कितना ध्यान रखते हैं गाव ही गीत लेकिन मनोहर बाली राग में, सूर में, लई में, मनोहर बाली में करकशा आवाज में में गणा बेनो गाई एक मेन यू गाता था यू अवर बीचारो काई बूली तो ये के दे काण के गरमाज आर्टिस्ट एक लबज न बोला है और ये वू बैसूरू असूरी गाई बैसूरू, काई सूरू बेल गाई क्यानी क्या जाए ओले खुणे ती रागावे सी दोरसोडा न चूलामा जाए रागे काई काई कोई अवर नहीं नकले आपने नहावडे को तू गावुके मुश्केली पड़े जाहू तो अभी बैसूर में गावुके मने तर मने गणू यमता है कि वानू काई प्रमान तमने आपो के बैसूरू तो इज गाई शोता है कि तो एनी मास्टरी अदेचारा वो तो बोल नहीं पाता है तो इजार गावान शरू करें उन्हों चा बनावावावियो जाए रसोडाना बाढ़ना बंद करें जेटू उच्वो संबलाए बंद करें ने खोटो सितार वगाड़े खोटो हाव डबलू राखे लू एन्दू हाव खोटे खोटो हाँ आने भिर्यान ले आने जिर्या आत्रण भिर्यान आने जिर्या आत्रण भिर्यान आने जिर्या आत्रन भिर्यान आने जिर्या आत्रन भिर्यान वाने जिर्या आत्रन अचिक आने जिर्या आत्रन भून आत्रन भिर्यान जिर्यान को वाने जिर्यान मिले शूर मेरा मिले शूर ना कहीं से दूर है मन्जिल ना कोई करीब की बात है ना कहीं से दूर ये बात है तो बेन बैसूरा गाई पती बहुत बोलना सके और चला जाए तो भी गुस्सा करें तमने ओं ये काई करू बोलू काई गम तुभी तैसा नहीं है तू गाती है बहुत सुन्द है लेकिन मेरी इच्छा क्या है कि तू रेडियो स्टेशन पर गाए तो अच्छा है तू स्वर परिक्षा दे यह मुवाए गडवी तार इस्वर परिक्षा देशा चंदर कांग बापा उपैन मामा रेडियो स्टेशन खुले जो तो तू अकाश्वानी पर गाया है तो बहुत खुश हुए आज मैं चाहे बनाऊ आज आज आपको इतना शुभ विचार कहां से आया कि आप मेरी संगीत सुनते नहीं और कहते है कि रेडियो स्टेशन पर गाये तो मैं घर में हूँ तो रेडियो बंद तो कर सकता हूं अमा तो मारा काई बंद कराये तो गाव ही गीत मनो घरवाद सक्की वालो ने जाई शिव ने पूजवा नागला लिदावाई गरनी वकात प्रमाणे पुदादी सामगरी होई नाई धोईन मननी पवित्र दिकरियों अरा खेतरमा पगला पिड़या होई तो वाई वाई अवगरनी मौला तूगे ये वी दिकरियों जेदी निकल की वाई गामडानी दिकरियों ये जाने जगदमा लक्ष्मियों निकली जाई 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 जबी कोच आई जाई गाव ही गीत मनो घरवाद तेही अव सरसीता तह आई गिरिजा पूजन जननी पठाई संग सकी सबसुबद सयानी गावई गीत मनो हरवाद सरसमीप गिरिजा ग्रुह सोहा बाग में सिताई मंदीर जो गिरिजा का मंदीर है वहाँ एक सुन्दर सरोवर है सुन्दर स्थान है परिशर मंदीर का सुन्दर है डादा कहते है बेटा मंदीर का परिशर सुन्दर होना जाए अगल बगल का विस्तार स्वच्छों नहीं और मन मोहा मंदी रेवू हो जोई है कि आपनों मन खेंचाए मन आकरशीद हो जाए कि यहां जाएं सरोवर है स्वच्छता है सक्खियों के साथ जान कीजेने मज जन करिस सिय सक्खिन समीता सक्खियों के संग सरोवर में स्थान किया और गई मुदित मन गवरी मिकेता प्रसंद मन से पूजा करने जाओ तो प्रसंद मन से जाओ गीत गाते गाते जाओ मनोहरबानी में जाओ सुन्दर सरोवर में स्थान करके ऐसा सुन्दर परिसर वाले मंदीर में जाओ और पूजा कि नहीं अधिक अनुरागा पूजा पाट खराब नहीं है लेकिन सामगरी कम ज्यादा हो चिंता नहीं अनुराग अधिक होना चाहिए अधिक होना चलती में घाली तुलसी पत्र क्यों न वह शाली ग्राम को चरणा काम हो सामगरी भग्वान को भूख दरने की सामगरी कम अनुराग अधिक हो यह सब दादा केश्त है एक एक सबद सीदे सीदे चलते एक शब्सद मिए चोड़ते के पूजा की नहीं अधिक अनु अनुरूप सुभग बर्मागा भारती कन्या डेवी की उपासना करे जया पार्वती का ब्रत करे तो वर के बारे में दूरी बात मांगती है एक नीच अनुरूप मने योग्य छोक्रों मरें और सुभग छोक्रों सुंदर हो जुए कि जानकी को खबर है कि मेरा विबाह मेरी प्रार्थना के आधीन कम है मेरे पिता की प्रतिज्ञा के आधीन ज्यादा मुनों विज्ञान दा कि पागड़ी क्यों सूँ पुझे समझाती थी साथ यह कुछ आरत में पहली बार बोल रहा हूं आपके साम जानकी गवरी मा के पांस नीजनु रूप क्योंकि मैं लाख वर्दान मांगू तो भी मेरा बविश पिता की प्रतिज्ञा पर आधारी थे क्योंकि प्रतिज्ञा है दनुष तोड़े उसके साथ मुझे ब्यान और दनुष तोड़ने वाला योग्य व्यक्ति न हो और सुन्दर न हो शायद सुन्दर हो भी और योग्य न हो तो कहा मने मेरा प्रारत दनुष भंग के आदिन हो लेकिन मां ऐसा आध्मी दनुष कुबड़ा तोड़ देगा तो मैं जिनकी उनके साथ मुझे पसार करनी पड़ी मेरे लायट नीज अनुरूप और सुन्दर और मिला भी सहज सुन्दर सांब प्रार्थना अधिक अनुराग से हो तो परिणाम दिये भी ना रहती नहीं निज अनुरूप सुभग बर्मागा जब ये घटना घट रही है मंदीर के गर्भग्री में एक सकी सियर संग भी हाई गई रही देखाने फूले वाई तुलसिदाज जी हमें हमें साथ साथ लिये चलते है थोड़ा मरियादा से हटके ये बेटियां ये जानकी ये सब जो हो रहा है उनमें थोड़ा दूर से मरियादा से विवेक पी आंक से तुलसिदाज हमें साथ साथ इस मंजर के साथ लिये चलते है तो क्या देखा एक सखी सिय आप सबसखियों का संग छोड़कर सबसखियों कि शोरी जी के साथ गिर्जा पूजन के लिए जा रही हैं सुनईना ने बेजी थी लेकिन वो सखी लापरवाही कर गई जिसके पुजा से साथ कोई लेना देना नहीं मंदीर में दर्शन का कोई लेना देना नहीं अवचारिक्ता की स्नान कर लिया गीत में गा रही है वो जा रही है और वो दूसरी दिशा में मूड़ गई संग भी हाई तो क्यों मूड़ी काराण तो सब बताने पड़ेंगे गई रही देखाए में फूले रहाई ज्यादा लोग मंदीर में इश्वर दर्शन करते हैं लेकिन कोई-कोई विरले फुलवाई में ब्रुम का दर्शन करते त्रिवोवन दादा हम लोग मंदीरों में ही ब्रुम को देखते हैं ये सयानी सक्की कहती है मंदीर का महत्व है लेकिन बगीचे में फूल खिले है कोकील कुआ चातक कोकील कीर चको पक्षियों के आवाज बताए हैं तुलसी ने वहाँ ये आवाज सुन रही है मंदीर की चार दिवार में ही परमात्मा नहीं है बाग में भी है ये कितना बड़ा विशाल विचार आया है अब वो पंक्ति जो हमने लिए सिता ते इदो बंधु एक लिए ला परवा इधर जाती है फूल देखती है फूल देखती है बिल्कुल फ्री लगती है एक दम सवतंत्र लगती है सकती है नौटी नहीं है नेकर नेचर अच्छा है इधर गई लटामंडप में गई यह फूल ओ को कि अखाँ मयूर ने कला पूल वाओ तेगी दोबन बिलो के जाए बाग में गुमती हुई यह सक्षी कभी कभी पुजाक पाठ करने वालों को देर से मिलते हैं लेकिन ऐसे विमुक्त मंदशा जिसकी है फिर भी विवेक है उसको कहीं गुमने से भी मिल जाता है तेगी दोबन बिलो के जाए उसने दोनों भाईओं को देख लिया और पहली नजर का प्रेम प्रेम अभी बस सीता पही हम एक एक लीटिले इनकदा करिये ने तो खौव वरह लागे तोप और अधू पूरूनत है जिस रूप में चले पहली दुरुष्टि से प्रेम विवश्च अब विवेक देखो प्रेम के अतीरेक में विवेक देखो इस सयानी सखी का विवेक समझा जब आदमी किसी को देख लेता और प्रेम विवेश हो जाता तो फिर उसको किसी सखी है विवेक की है इसलिए प्रेम विविसता तो हिभी इक बाट हू सकती की दोड़ कर यह राम को हूंने के कोशिश करें प्रेम विवेश्च सीता को अनजान के पांस प्रेम होते भी ऐसे जल्दी दोड़कर मत जाना सीता तो मेरी जान पहचान मेरी जान है किशोरी जी विश्व की आत्मा है सरवाधा कार्य कारण मई तो दिशा के तिनी सुंदर लेते सिता की और दौर के जान की सखिया सब क्या हो गया इसको डांटना चाहिए ना साथ साथ आई कि पुजा करने कहां भटक गई काथे आवड़ी हो तो क्या रखड़ती थी पुजा थी पुजा के लिए आये थे हम सब मंदीर में क्या राती फाट लेकिन तासु डशार भी तो बेखी सेस्तरी हैं पुलक गात जले हैं इस सखी की प्रेम विवश्च दख्षाज सखीयों ने देखी तो किसी ने शिकायत नहीं की किसी ने धाटा नहीं शू करती थी क्या आती हैं भटकाई नहीं किशोरी जी का संग छोड़कर चली गई शरम नहीं आती कुछ नहीं उसकी दशा देकर पुलक दात जलन है उस सखी के रॉम रॉम पुल की और आखों में जै कहु कारण निजहर शकर ए सखी ए बैन बोल तिरे हर्श का कारण है पूछा ही सब मृदू बैन किसी से कुछ जानकारी ले नहीं होने तो मृदू बैन में पूछो पड़क भाशा में न पूछो पूछना है जिग्यासा है तिरे हर्श का कारण क्या है कहु कारण निजहर शकर वो पूछनी सब मृदू बैन कि कभी-कभी पूजा अधिक अनुराक से करो ने तो फॉल मंदिर निबार मणी जाए यहां पूजा की और यहां सद्गुरु मिल गया सखी मिल गयी जो राम को देख चुकी है बुद्ध पुरुष ऐसा होना चाहिए जिसने हरी का अनुभव किया है वो ही हमें कुछ कह सकता है तो तुरंत फर्व इसलिए कहता है पूजा अनुराक से पूजा उसकी प्राप्त पुज्य का मिलन बुद्ध पुरुष का और पुज्य से प्रियतम की आत्रा राम तक सीथा जाए ताह सुदा साथ पुलक गात जलने काहूँ हर्ष का पूचे लिए हर्ष का पूचे लिए सबसे एक आवाज में सब पूचे तेरे हर्ष का कारण क्या तू इतनी पुलकित क्यों है तेरी आँखों में इतने भाव के आंसों क्यों बता तब बड़ी मुश्की से बावदशा से बाहर आती वो सक्की कहती है देखन बाग उबर दो आए किशोरी सीते सखियां दो राजकुमार बाग देखने आये नाम भीचारी नहीं जानती है कि यह राम और लक्षमन है नाम का पता नहीं प्रेम नाम गाम नहीं पूछ था नेटवर्क गोठवीन प्रेम नौथ आये इसको पता ही नहीं नाम नहीं जानती इसलिए नाम बोली नहीं राजकुमार है और लगता है बाग देखने आये हैं किशोरी जी संकेत बायक किशोर उसकी अवस्ता भी किशोर अवस्ता है और मैं क्या कहूं मैं इतनी डूब गई दर्शन में भावदशा में मैं इतना ही कह सकूँ गई कि सब भाती सुहार सब प्रकार से ये सुन्दर है अदरम मधूरम वदनम महप्रभु बलबाचारिये मधूरम नयनम मधूरम असितम रिदयम मधूरम गवनम मधूरम मधूरा दीपते रखिलम सब भाती सुहार सीता के ही अमें उतकंठा उतकंठा अब मर्यादा सक्खी में इतना विवेक है तो ये तो सक्खी शिरोमन है जनक परिया मन में उतकंठा जाए ललक जादी इन राजकुमारों को देखने की बोलती नहीं पूछती नहीं लेकिन अपने आपको सिया जुने ऐसे समाला कि प्रीती पुरातन लख्याइन को जो राजकुमार की बात हो रही है उसके साथ मेरी बड़ी पुरातन प्रीती है लेकिन कोई नहीं जानता कोई नहीं समता सुमीरी सिया नारद बचन नारद यालाए सुमीरी प्रेम प्रगट होना कोई बुरी बात नहीं है मेरे भाई बेन लेकिन तुलसी नहीं शब्द जोड़ा उपजी पुरीती पुनीत प्रेम प्रगट हुआ नारद के बचन नारद का बचन कौन लिखा नहीं है अध्यात्म रामायन देखनी पड़ेगी अध्यात्म रामायन में नारद ने सीता को कहा कि एक ऐसा राजकुमर के बारे में तू सुनेगी तू उसको देखेगी और तेरा मन उसको समर्पीत होगा वो ही किसी भी हालत में तुझे पती के रूपमे में नारद के बचन याद आए उपजी प्रीति पुली प्रीति पुली प्रगटोई सु मेरी अब आप देखे कभी कभी कैसा चित्र प्रस्तूत करता है चकी तब भी लोकर ली सकल दीसी जनु सीसु म्रुगी सभी हरनी मर चुकी है अथ्वा कहीं भाग गई और उसकी छोटी सी लिरन अकेली जंगल में फस गई और बहे लिया दादा कहां ले जागा मैं वारी वारी जावूँ है मेरे गुरु जी के पाँव ए दादा प्रतियुपकार करो का तो सभी सभी कोई शिकारी कोई आखेटी कोई बहे लिया ऐसे पशों को पकड़ने वाला आ जाएं उसके पगरव सुने मा नहीं है कोई बड़ा साथ में नहीं है और मुर्ग की एक बच्ची जैसे जैसे मुर्ग की बच्ची सभी तो हो वैसे निर्दोष जानकी उसको देखना है कि कहा है कहा है लेकि मर्यादा विवेक तो मुर्ग की बच्ची जैसे देखने की ऐसे चकी तो बिलो कदी सकल दीसी जन शिशुम्रुगी सभी अरे रामा राम यही मंजर को दिल में रखिएगा आगे की पंक्तिया दादा की यदा से कल पेश करूँगा दिन दिन अरे रामा रामा अरे रामा राम सिता राम अरे रामा रामा राम सिता राम अरे रामा रामा राम सिता राम अरे रामा रामा राम सिता राम Hare Krishna Hare Krishna Krishna Hare Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram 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 Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Param Ram Ram आ लखन सीता सहीता प्रेदान बसंग सुर्या मूली आनमान आज की कथा यहां विराम लेती है कल सुबह साड़े नौ बजे फिर संगवाद करेंगे भाव से भूलिए राम जन भगवाद प्रिये बार कृष्म भगवाद रिये रिये सद्गुरू भगवाद रिये आज करेंगे भगवाद रिये आज करेंगे रिये सब्सक्राइब नौ जन भगवाद रखर रिये आज करेंगे रिये प्रिये नौ भगवाद रिये बार कारत रूपतु प्राम भवाद के रिये कर लुग स सांसें, अगस्पिराम कष्मार्तिपाम, सदाव अग्यूकपकम रुखरुतौ नगरकात पुनाव हुमोई, भार वार विन्हों और अगुगॉ तब सत्र नगरुपे हिरा विनीकास्द, तर बैल अगौतौ जुद्यूटा जिए नोराग भवारी राम्सक्षाइब पुनिनारद कर्मोह पारम्सक्षिद बुद्यावन्सक्षाइब अवतार कथा तुईगाड तब शुन्तर है वारी नंदिकरिति मन मंपर जोचा इश्कियाग वरंपहे सिपाई जिन उने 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 रखाई बावरी राम अभिशेक प्रसंगा पुरिनुप बजन राज रस भंगा पुर्वासित कर दिन विशाजा जैसी राम रचिवार्चा ने जोन के वत्य रुरागा सो चलो कर दिनुवार्चा जब दिन वर ब्रसंग कर दिन रच्वार्चा ने जोने रफ Allah उने पार दिन विशाजाए जोन भाना के वर उने जोना पुर्वासित कर दिन राज हो Favorite और ठाम पर्वासित कर दिना जर्पी बन टीजिए, जर्पी राज बदगेश्वे, देरपशी सर्वान्गांगांगांगी, जर्पीछी जनकी किति भूर्पावन ताई, जीध हमेल्धी पुनिटेई गाडी, पुनिक्रभु पंच बढ़ीगत बाशा, मुनीश कल्भु नियू विजिया शिमनवपदेश निर्ष बैखर नियां हो निया में आग्ड़ करते हैं... निर्ष मुद्ट सांदे नियां हमत्य जाने... आपरह बर्ना तरको मीरादे तो सरो मर्किनारत सम्दात करी माल किने नंकिन निसुख्रीम नितानी वालिकान अरबंशिकना पीजरत कर प्रभुततर सैलत्रबर्शनदार बर्ना नदर्शा सरत करू आनरोशिकना देविदिक अभी प्रदिकी सबतायां शीता खोच कर्थी सिदान इवर पड़े सकीन जैवां कर पिनम्भो रिविनात कर पता समीन कुमारां ना भगर घुपयोत्त दुद्दात कर प्रवे सिर्मिकिनात कर प्रभुततर कर प्रभुततर मायर्टम चमजर गुराइं वे रही दिती उतलव करी रतमेक जछारा कुविगरां पुरे जयाई भाई इन देहीशा जलगी दिराईं तावरी द्रतावाई रही दोगा से बुदे निपरे लिए निद गाई प्रेम बसी खी दीन वे लिखराईं Karinder प्रकूलur, ओज्त Eldon ख़िंग सर्क्रा सर्क्राक, हम्त गन्रौम्हर् भीसिगरी कर्मरं फिन आर्ड गुपति ना रुपक्ति नाेवन संपर्भा फांवन ना गॉपक्त्म लिभन डो तक रार गुपतिfelो ना। प्राप हो रामुज जाए बाया शिंगोरी नाव शिंक भर्ण॥ प्रणाश्माश्ट्र मुष्णंगर बनानि कोड़े आपार भगनाया इंग लुट्ड़े आपकार बनानि बंट्र कर लांग जो। काग सुन्मिजी महाराज़क्रिया हु। आरती श्रीक आवरामा लोगती तो एक देड़ी तरीक शीयक तेड़ी आरती श्रीश्मी रामा लोगती कावत दुम्मा विकमुनिनारती आरती विज्ञान विशारती सुकसनकाणी शेश्यरुसारती आरती विज्ञान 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 विज्ञ सब रंथन को रसे, मुनि जन धाने, संस्ताने को सरबसे, सारयंचे संहीमत सब दूए. आरटीशिया हाने, यामक संताते संसु भवानी, खरोपते संभव मुनि जन धानी, दाखियादी तरी बारिध बखानी काग भुसुंदी परुल्येदी आरेट रिषी नादी करिमन हरनी विषयर सस्थी की सुभण स्विकार्य बुक्ति जूबती की दनरोन हर मूरियमे की आरेट रिषी नादी बुक्ति जूबती की सुभण स्विकार्य बुक्ति आरेट रिषी नादी आरेट रिषी नादी आरेट कार्यक्रम है साड़े पांच बजे आप सब सादर निमंत्री थे जाइज रिषी नादी एक विशेश सुचना यह कार्यक्रम पुझ्य बापु की सन्निधी में होगा बापु यह कार्यक्रम सुनने के लिए यहां पर आएंगे इसलिए कृपा करके कोई भी भाई बहन आज बापु के निवास्थान पर मुलाकात के हेतु न जाए आश्य बेंटिकर कर दो कर दो प्रिष्वतो दग्दासो अपरितास बुद्विदा देवानो यता चादमिदवृदे असन्न प्रायुो रप्षितारो इवे दिवे देवानां भद्रासुमदे रूजुयतां देवानां राती रविनो निवर्ततां देवानां सक्यमुपसे दिमावयं देवान आयु प्रतिरंतु जीवसे तान पूर्वया निविदा भूमने वयं पगं मित्रमदीगिं दक्षमस्रिदं तर्यमनं वरुनं सोमास्विनां सरस्वतिनस्वगा मयस्करतं तन्नोवातो मयोबुबबाद्वेशजं तन्मातापूति वितत्वित्वित्वत्वित्वित्वत्व्यों रद्रावान शोमसुतो मयोग वस्तादस्विना सुनुतं धिष्णायुवं तमीशानं जगतस्तस्तुशस्पतिं। ध्यं जिन्वाम वसे भूमने वयं पूशानो यताफ बेद्सामसदुदें। खुष्टिन इंड्रो उस्मी इन्स रवा उस्टिन पूशदिछ वेतां वश्तिन्स्षिण विला स्टि औस पूच्छा करा्दोर्हु कुष्मी मातर्म है संगीतनीदुनिया परिवार महुआ इमेल संगीतनीदुनिया अट याहू डॉट कॉम वेबसाइट www.muraribapu.org संगीतनीदुनिया प्रस्तुत करते हैं अब मुरारी बापु द्वारा की गई सभी राम कथा USB पेंड्राइव में उपलब्ध होगी ओनलाइन वाटसाप ओडर मेसेज करें 9825471601 पर आज ही अपना ओडर वाटसाप कीजिए संकीर्तन, धुन, भजन, चौपाई की एक पेंड्राइव जिसमें 800 से ज्यादा संकीर्तन आज ही अपना ओडर करें मुरारी बापु द्वारा की गई सत्य, प्रेम एवं करुणा की तीन कथाएं एक पेंड्राइव में उपलब्ध मानस सत्य, जो धर्मशाला में हुई थी मानस प्रेम, जो नाथ द्वारा में हुई थी मानस करुणा, जो जपैन हिरोशिमा में हुई थी ओनलाइन ओडर करें 9825471601 पर ओनलाइन वाटसाप और गुजराती चार कथाएं एक पेंड्राइव में उपलब्ध मानस गंगासती, गंगासती आश्रम कथा मानस कागरुशी, मजाधर कागधाम कथा मानस रामकृशनहरी, सूरत कथा मानस चामुंडा, चोटिला धाम कथा और मानस मीरा भागे एक और दो, मेड़ता और चितोड कथा मानस रामदेव पीर, रामदेवरा राजस्थान कथा यहां तीन कथाएं एक पेंडराइव में मंगवाईए, ओर्डर करें ओनलाइन संगीतनी दुन्या, वाट्साप नमबर 9825471601